हेलो बच्चों, कैसे हो? Myself Deepak Bhola, team physics CLC Sikar. देखो बच्चों, हम आपके लेके आए हैं GURUNEETi 2023। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, हम इसमें मेडिकल के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं पिछले 10 साल में, उन सभी क्वेश्चंस को हम टॉपिक कवर करते हुए इन सभी को हम डिस्कस करेंगे। ये एक बहुत बढ़िया प्रोग्राम बनाया गया है आपके लिए। ये है GURUNEETi, मतलब एक तरह से आप मान सकते हैं कि CLC के जितने भी अनुभवी टीचर्स हैं, एक्सपीरियंस टीचर हैं और जो बॉस हैं, इनके द्वारा एक बनाई गई नीति है कि किस तरह से हम कम टाइम में, एक शॉर्ट टाइम में हम कंप्लीट सिलेबस को कैसे रिवाइज करें और हम उतना ही पढ़ें जितना कि हमें हमारे सिलेबस के अंदर पूछा जाता है। ठीक है, तो हम इसी को स्टार्ट करने जा रहे हैं GURUNEETi। इसके अंदर हम सेवन्थ जो सेवनटीन टॉपिक है इसको हम कवर करेंगे। इसमें सेमीकंडक्टर एंड लॉजिक गेट से इनमें हमने जितने भी क्वेश्चंस आए पिछले 10 साल में, ठीक है, 2012 से लेकर 2023 तक जितने भी क्वेश्चन आए, 22 तक जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, उन सभी को हमने टॉपिक वाइज अरेंज किया हुआ है, टॉपिक वाइज अरेंज किया हुआ है और उन्हीं के साथ साथ क्वेश्चंस को हम कवर करते हुए साथ साथ टॉपिक्स को भी हम हल्का फुल्का कवर कंप्लीट करेंगे, जिसमें आप देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चंस ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से टॉपिक को कवर करते हुए क्वेश्चंस आते हैं, उन हम शॉर्ट टाइम में, ठीक है, शॉर्ट टाइम में उन कंप्लीट चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे। तो देखिए किस तरह अपन स्टार्ट करते हैं। काफी सिंपल वे में हमें ये देखना है कि लास्ट टाइम है, लास्ट टाइम में आप खुद जानते हैं कि हमें क्या क्या टॉपिक छोड़ने हैं, क्या क्या टॉपिक कवर करने हैं, इतना टाइम होता नहीं है। ठीक है, हम शॉर्ट के अंदर पूरा सिलेबस कैसे रिवाइज करें, शॉर्ट में कंप्लीट सिलेबस कैसे रिवाइज करें, उस चीज के लिए हमने GURUNEETi आपके लेके आए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स का फर्स्ट टॉपिक है, बेसिक टॉपिक सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर में हम जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनको देखते हैं पहले, उसके बाद फिर हम आगे पढ़ेंगे डायोड के बारे में, डायोड के बाद पढ़ेंगे ट्रांजिस्टर्स के बारे में, ट्रांजिस्टर के बाद पढ़ेंगे लॉजिक गेट्स के बारे में, और देखते हैं इन पे कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं और इसमें टॉपिक की जो छोटी मोटी थ्योरी है, जो काम की है, जो आपको याद रखनी है एग्जाम टाइम में, ठीक है, वो अच्छी अपन देखने जा रहे हैं। ठीक है, <coughs> चलो आगे देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखो जो NEET 2013 में पूछा गया है, semiconductor, in N type semiconductor which of the following statement is true. देखिए बच्चों, सेमीकंडक्टर होता क्या है? सेमीकंडक्टर एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी जो वैलेंसी होती है 4 होती है, जैसे जर्मेनियम एंड सिलिकॉन, ठीक है, ये सेमीकंडक्टर में आते हैं। इनके अंदर जो एनर्जी गैप होता है, conduction band and valence band में जो एनर्जी गैप होता है, इस एनर्जी गैप की वैल्यू लगभग 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होती है, उसी को बोलते हैं सेमीकंडक्टर। ठीक है, अगर ये गैप बच्चों 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है तो वो फिर कैटेगरी आती है इंसुलेटर की, जैसे कार्बन या डायमंड, ये इंसुलेटर कैटेगरी में आते हैं। और अगर conduction band valence band overlapped form में है, मतलब उनके बीच में कोई गैप है ही नहीं, एनर्जी गैप जीरो है, तो वो कैटेगरी होती है कंडक्टर की। ठीक है, तो अभी हम यहां बात करें सेमीकंडक्टर की, तो सेमीकंडक्टर देखिए, सेमीकंडक्टर प्योर सेमीकंडक्टर मतलब आपको जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये क्या प्योर सेमीकंडक्टर है। अब इन प्योर सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी काफी कम होती है, इसलिए किसी काम की होती नहीं डायरेक्ट, ठीक है, क्योंकि इनकी कंडक्टिविटी काफी कम है। लेकिन अगर हम इसमें इंप्योरिटी ऐड कर दें, इंप्योरिटी ऐड करते हैं, इंप्योरिटी दो टाइप की होती है, पेंटावेलेंट या ट्राइवेलेंट, दो टाइप की इंप्योरिटी होती है। इसको अगर अपन ऐड कर दें तो हम देखते हैं कंडक्टिविटी काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है, लगभग थाउजेंड टाइम्स इंक्रीज हो जाती है, एक हजार गुना बढ़ जाती है, ठीक है। और फिर उसका हम सर्किट में इजीली यूज कर सकते हैं सेमीकंडक्टर्स का, ठीक है। तो बच्चों देखो अब यहाँ पे एन टाइप सेमीकंडक्टर के बारे में पूछ रहा है। एन टाइप सेमीकंडक्टर क्या होते हैं, इनमें हम पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करते हैं। पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करने पर उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स है मेजोरिटी कैरियर्स में आते हैं, क्योंकि हम जितने एलिमेंट्स इंप्योरिटी के ऐड करेंगे, ठीक है, इंप्योरिटी के हम जितने एलिमेंट्स ऐड करेंगे उतने ही हमें एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स ऑब्टेन होंगे, ठीक है, एन टाइप सेमीकंडक्टर में। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर में आपसे पूछ रहा है कि मेजोरिटी तो कौन है, इलेक्ट्रॉन्स, तो माइनॉरिटी कौन होंगे, होल्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो <clears throat> पहला ऑप्शन क्या है, holes are minority carriers and pentavalent atoms are doped, बिल्कुल सही बात है। आपसे कहा मैंने होल्स यहाँ पे माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं, कोई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं मेजोरिटी कैरियर, बहुसंख्यक कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, और अल्पसंख्यक कौन होते हैं, होल्स, ठीक है। और इंप्योरिटी कौन सी ऐड करी अपन ने, पेंटावेलेंट, ठीक है, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करी है, तो फर्स्ट का आंसर हम क्या कह सकते हैं, ये फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे P type semiconductor, P type semiconductor में हम ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड करते हैं। ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड करने पर उसमें एवरी इंप्योरिटी एटम से हमें एक एक्स्ट्रा होल मिलता है, इसलिए अब वहां पे मेजोरिटी कैरियर्स कौन हो जाते हैं, होल्स, एंड माइनॉरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। आई बात समझ में। चलो अब आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> ये भी इसी टाइप का है। देखो for P type semiconductor which of the following statement is true. P type semiconductor के लिए कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है इसके अंदर। देखिए इसके अंदर जो भी आपको बात करी उसी टाइप से कोई क्वेश्चन है उसी टाइप से ही जो कि NEET 2019 पूछा गया है। क्या कह रहा है, holes are majority carriers and pentavalent atoms are doped, गलत बात है, ठीक है। होल्स तो मेजोरिटी कैरियर होते हैं पी टाइप के अंदर, लेकिन पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड नहीं करते, ऐड कौन सी करते हैं, ट्राइवेलेंट, तो फर्स्ट तो रॉन्ग है, ठीक है, फर्स्ट तो रॉन्ग हो गया, ठीक है। सेकंड में कह रहा है इलेक्ट्रॉन्स आर मेजोरिटी कैरियर्स, ये भी गलत है, इलेक्ट्रॉन तो होते ही नहीं है मेजोरिटी। फिर इलेक्ट्रॉन्स आर मेजोरिटी, ये भी गलत है, ठीक है। फोर्थ में कह रहा holes are the majority carriers, मतलब होल्स यहाँ पे बहुसंख्यक होते हैं, सही बात है, होल बहुसंख्यक हैं, and trivalents are atoms are dopant, ठीक है, मतलब जो इंप्योरिटी ऐड कर रहे हैं, डोपेंट मतलब जो इंप्योरिटी अपन ऐड कर रहे हैं उसे डोपेंट बोलते हैं, वो कौन सी इंप्योरिटी ऐड करते हैं, ट्राइवेलेंट, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा इसका, फोर्थ, ठीक है। इस तरह अपन ने ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, दोनों क्वेश्चन सेम टाइप के। आप देखिए आपको इस GURUNEETi के माध्यम से क्या पता चलेगा कि कौन कौन से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और क्या क्या चीजें हमें याद रखनी है, ठीक है। पूरे टॉपिक को हम शॉर्ट में कैसे कवर करें। चलो आगे आते हैं इसके फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, तो देखो बच्चों यहाँ पे हम देखा कि एन टाइप और पी टाइप दो तरह के सेमीकंडक्टर होते हैं, एक एन टाइप और एक पी टाइप। अब दोनों में Best कौन सा है <clears throat> ये चीज पूछी जाती है कि Best कौन सा, एन टाइप ज्यादा Best है या पी टाइप ज्यादा Best है। तो जो एन टाइप सेमीकंडक्टर में मेजोरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स।
इलेक्ट्रॉन्स के लिए ड्रिफ्ट वेलोसिटी बहुत हाई होती है, ठीक है। होल्स के रेस्पेक्ट में इलेक्ट्रॉन्स की ड्रिफ्ट वेलोसिटी हाई होती है, मोबिलिटी भी हाई होती है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी हाई है, मोबिलिटी भी हाई होती है होल्स के रेस्पेक्ट में। इसलिए एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया और आपने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर, दोनों में आपने सेम टाइप से सेम अमाउंट में डोपिंग करी, सेम अमाउंट में इंप्योरिटी ऐड करी, तो जितने मेजोरिटी कैरियर, जितने मेजोरिटी कैरियर्स इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही मेजोरिटी कैरियर्स मान लो इसमें होल्स हैं, लेकिन फिर भी दोनों की कंडक्टिविटी इक्वल नहीं होगी। तो बच्चों आप देख सकते हैं दोनों में से Best कौन सा है, एन टाइप सेमीकंडक्टर। समझाई दिया क्यों है एन टाइप, क्योंकि इसमें मेजोरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स की ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी ज्यादा होती है, मोबिलिटी भी ज्यादा होती है, ठीक है, अपवहन वेग भी ज्यादा होता है और गतिशीलता भी ज्यादा होती है, इसलिए Best है एन टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो इस वजह से इलेक्ट्रॉन ज्यादा होने, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, कंडक्टिविटी को इंक्रीज कर देते हैं, इसलिए Best एन टाइप सेमीकंडक्टर है। तो अब यहाँ पे हम दोनों पे अगर बैटरी अप्लाई करें, एक एन टाइप और एक पी टाइप, दोनों पे पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करें तो ज्यादा करंट हमें किससे मिलेगी, एन टाइप सेमीकंडक्टर में, ठीक है। एन टाइप सेमीकंडक्टर, तो कौन सा आंसर आएगा, देखिए इस पर आपसे पूछा गया है the electron concentration in N type semiconductor is same as hole concentration in P type semiconductor. मतलब दो अलग अलग सेमीकंडक्टर लिए गए, दोनों में हमने कंसंट्रेशन सेम टाइप से मिक्स करी है, ठीक है। और फिर आपसे कह रहा है कि एक्सटर्नल फील्ड इज अप्लाइड, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस अपने अप्लाई किया है, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कंपेयर करिए करंट को, तो सीधी सी बात है करंट किसमें होती है, current in N type is greater than current in P type, तो सेकंड इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो देख रहे हैं एन टाइप और P type semiconductor, N type में इंप्योरिटी क्या ऐड करते हैं, पेंटावैलेंट इंप्योरिटी ऐड की जाती है, ठीक है। तो पेंटावैलेंट इंप्योरिटी <clears throat> जो कौन से अपन ऐड करते हैं यहाँ पे उसकी बात करें, ठीक है, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth, ठीक है, ये अपन ऐड करते हैं, ठीक है, किसके अंदर, एन टाइप सेमीकंडक्टर के लिए, ठीक है। जबकि अगर अपन को पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाना, ये सभी क्या बच्चों, इनकी वैलेंसी कितनी होती है, फाइव, इन सभी की वैलेंसी फाइव है, ठीक है, पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज है, इनको ऐड करते हैं तो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। और जो ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी है जिनकी वैलेंसी थ्री होती है वो कौन से हैं, <clears throat> बोरोन, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम, ठीक है। तो इस तरह से इन इंप्योरिटीज को अपन ऐड करेंगे तो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनेगा। ओके, चलो अब आगे आते हैं इसमें नेक्स्ट पर। देखिए नेक्स्ट कौन सा है, फोर्थ। फोर्थ क्वेश्चन अपन देखें, फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, तो आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे, किसी पीएन संधि रोधक विभव डिपेंड करता है, क्या मतलब इसका, देखिए क्या मतलब इसका, समझे बात को। इसमें आपसे कह रहा है potential barrier of PN junction depends on. Potential barrier, पहले पोटेंशियल बैरियर होता क्या है बच्चों, देखिए आप जानते हैं जब भी अपन पीएन जंक्शन को अभी स्टार्ट कर रहे हैं अपन डायोड के बारे में, अब यहाँ से क्वेश्चन अपने स्टार्ट हुए डायोड के, अभी तक तो अपन पढ़ रहे थे सिंपल सेमीकंडक्टर के, अब देखिए डायोड क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होते हैं। डायोड क्या होता है, प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर में जब आप एक तरफ पी टाइप की और एक तरफ एन टाइप की इंप्योरिटी ऐड करते हैं, एक तरफ पी टाइप एक तरफ एन टाइप क्या बन जाता है, पीएन जंक्शन डायोड बन जाता है, ठीक है। अब बच्चों इस जंक्शंस के नियर एक ऐसा रीजन बन जाता है जहां पे देखिए पी टाइप में तो क्या होते हैं, मेजोरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, होल्स। एन टाइप में कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यहाँ पे होल एंड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लेकिन जंक्शंस के आसपास के होल एंड इलेक्ट्रॉन्स आपस में मिलके न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर केवल स्टैटिक आयंस बचते हैं, नेगेटिव वाले स्टैटिक आयन, और यहाँ पे होते हैं पॉजिटिव वाले स्टैटिक आयन। ये कौन से वाले स्टैटिक आयन है बच्चों, जो कि आपने डोपिंग करी है, जिन एलिमेंट्स की आपने डोपिंग करी है ना, इंप्योरिटी एटम्स है, वो है इंप्योरिटी एटम्स, ये वाले और ये वाले इंप्योरिटी वाले एटम्स हैं, ठीक है। और इसमें यहाँ पे इस जगह तो हम देख रहे हैं इंप्योरिटी इंप्योरिटी एटम सही सही है, ये गलत किया आपने, ठीक है। इंप्योरिटी एटम्स जो आपको दिख रहे हैं, देखिए क्या यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम बात करें इसमें इस जगह की, देखो यहाँ पे इसमें ये माइनस है, ये गलत लिख दिया अभी होल्स, ठीक है। ये माइनस, ये माइनस क्या है, इंप्योरिटी ये एटम्स हैं और होल्स इसमें मेजोरिटी कैरियर्स है। ऐसे ही यहाँ पे इस एन टाइप में, एन टाइप के अंदर अपन देखें, इस एन टाइप से एन टाइप वाला जो पोर्शन है इसके अंदर ये प्लस तो स्टैटिक आयंस होते हैं एंड इलेक्ट्रॉन्स इसमें होते हैं मेजोरिटी कैरियर्स, ठीक है। बहुसंख्यक आवेशवाहक कौन है इसमें, इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन जंक्शंस के नियर, जंक्शंस के नियर इस संधि के निकट के होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स आपस में मिलकर न्यूट्रलाइज हो जाते हैं। न्यूट्रलाइज हो जाते हैं तो जंक्शन के नियर हम देखते हैं केवल एक ऐसा रीजन बन जाता है जहां पे केवल स्टैटिक आयंस हैं। यहाँ पे स्थिर आयन कौन से, नेगेटिव, और यहाँ पे स्थिर आयन कौन से, पॉजिटिव, स्टैटिक आयंस, ठीक है। तो यहाँ पे एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है इस जगह। इस पोटेंशियल डिफरेंस को अपन बोलते हैं potential barrier, VB, potential barrier, इस जंक्शन के नियर, ठीक है। ये जो रीजन है इसे हम क्या बोलते हैं, डिप्लेशन रीजन, डिप्लेशन लेयर, ठीक है, अवक्षय परत, ठीक है, डिप्लेशन लेयर बोलते हैं। अब यहाँ पे आपसे इस वीबी के बारे में पूछा है, इस वीबी पोटेंशियल बैरियर किस पे डिपेंड करता है। एक तो जो पोटेंशियल बैरियर डिपेंड करता है, एक तो यहाँ पे इसके पदार्थ पर, मटेरियल पर। मटेरियल पे कैसे डिपेंड करता है बच्चों, देखिए सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, जर्मेनियम के लिए ये जो वैल्यू होती है 0.3 होती है, जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट, एंड सिलिकॉन के लिए ये वैल्यू होती है 0.7 वोल्ट। मतलब सीधी सी बात है, किस पे डिपेंड कर रहा है, मटेरियल पे डिपेंड कर रहा है एक तो। दूसरा डिपेंड करता है डोपिंग पर, जो अपन ये अमाउंट ऑफ डोपिंग है, तो अपन डोपिंग को इंक्रीज करते हैं, तो डोपिंग को आप इंक्रीज करेंगे तो उस केस में वीबी की वैल्यू भी क्या होगी, इंक्रीज, पोटेंशियल बैरियर इंक्रीज होता है अगर अपन डोपिंग इंक्रीज करते हैं तो। और अगर टेम्परेचर, <clears throat> वैसे टेम्परेचर का इस पर ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ता है, ठीक है, नेग्लिजिबल इफेक्ट होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे इफेक्ट अगर बात करें तो टेम्परेचर को अगर आप इंक्रीज करते हैं तो पोटेंशियल बैरियर की जो वैल्यू होती है बेटा ये डिक्रीज होती है, थोड़ी सी स्लाइटली डिक्रीज कर जाती है पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू। तो टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो वीबी क्या होगा, डिक्रीज। तो क्या मतलब है कि जो पोटेंशियल बैरियर है इस जंक्शन के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, विभवांतर है, विभव प्राचीर है, इसका मान किस पे डिपेंड कर रहा है, इन तीनों पर, ए बी सी तीनों पे डिपेंड करता है। तो इसका आंसर क्या जाएगा, ये ए बी सी तीनों पे डिपेंड करता है, ठीक है। NEET 2014 में पूछा गया क्वेश्चन ये। तो जो आगे क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा अपन बैच अनाउंसमेंट की बात कर लेते हैं, ठीक है। अपने जो बैचेस अब बनने जा रहे हैं छह तारीख से, ठीक है, ये बैचेस स्टार्ट हो गए हमने छह तारीख छह अप्रैल से, ठीक है। तो टारगेट कोर्स, ठीक है, जो टारगेट कोर्स जो ट्वेल्थ पासिंग स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जिन्होंने ट्वेल्थ का एग्जाम भी दिया है, ठीक है, चाहे सीबीएसई बोर्ड का बच्चा हो, चाहे आरबीएससी बोर्ड का बच्चा हो, ठीक है, चाहे आईसीएसई बोर्ड का बच्चा हो, ठीक है, उसके लिए ये सिक्स अप्रैल से बैच स्टार्ट हुए ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, जो वन ईयर प्रोग्राम होता है ये। उसके बाद फिर ये फाउंडेशन कोर्सेज, ठीक है, जिस बच्चे ने टेंथ क्लास पास करी है या इलेवंथ क्लास पास करके अब इलेवंथ ट्वेल्थ में आ रहा है, तो उनके लिए ये फाउंडेशन कोर्सेज हैं, ठीक है, मतलब एक पर्टिकुलर इलेवंथ क्लास के लिए एंड पर्टिकुलर ट्वेल्थ क्लास के लिए, ठीक है। इसके अंदर कंप्लीट सिलेबस की हम स्टडी कराते हैं, जो इलेवंथ क्लास का complete syllabus and twelfth class का कंप्लीट सिलेबस, ठीक है, वन वन ईयर में दोनों प्रोग्राम होते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर ये टू इन वन कोर्स, ये सबसे Best कोर्स है, टू इन वन कोर्स, ठीक है। ये एक यूनिक कोर्स है बेटा, CLC CLC जो प्रोवाइड करती है, इससे बढ़िया कोर्स कहीं दुनिया में कोई कोर्स है ही नहीं। ये कोर्स कौन सा है, किन बच्चों के लिए? ये उन बच्चों के लिए <clears throat> जिन्होंने इलेवंथ क्लास का एग्जाम दिया अभी, लेकिन एक साल इलेवंथ में उन्होंने ढंग से पढ़ाई नहीं करी, उनको लगा हमारा एक साल पूरा खराब हो गया, क्योंकि टेंथ पास करके आए थे, नन्हे मुन्ने बच्चे थे, ज्यादा कुछ जानते थे नहीं, एक साल उन्होंने पूरा एक साल निकाल दिया सही। अब उन्होंने सोचा कि अब ट्वेल्थ में खाली ट्वेल्थ की पढ़ाई करके तो हम ट्वेल्थ के साथ सेलेक्ट हो नहीं पाएंगे, तो अब क्या करें, एक साल तो हमारा खराब हो गया, काम का कीमती जो एक साल था इलेवंथ वाला वो हमारा खराब हो गया है। तो घबराने की बात नहीं है, हम इस माध्यम के थ्रू, इस टू इन वन कोर्स के थ्रू, अब आप जैसे ट्वेल्थ क्लास में आए हैं, ठीक है, इलेवंथ का एग्जाम दिया, लेकिन आपका आपको लगता है इलेवंथ आपकी वीक रहेगी, ढंग से तैयारी नहीं करी, तो इस कोर्स में हम आपको इलेवंथ एंड ट्वेल्थ दोनों पढ़ाएंगे, ठीक है। पहले आपको हाफ टाइम में इलेवंथ के टॉपिक कवर कराएंगे, उसके बाद आपको रिमेनिंग हाफ टाइम में ट्वेल्थ के टॉपिक कवर कराएंगे, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए जिनको लगता है हमारी इलेवंथ काफी वीक रह गई, हमें दोबारा इलेवंथ थोड़ी सी पढ़ने की हम सोच रहे हैं, थोड़ा रिवीजन हो इलेवंथ का दोबारा से रिवीजन हो जाए और हम बढ़िया तरीके से ट्वेल्थ एग्जाम दें और ट्वेल्थ के साथ हम NEET को क्रैक कर पाए, ठीक है। तो उन बच्चों के लिए बहुत बढ़िया प्रोग्राम है टू इन वन कोर्स, ठीक है, जो केवल पूरी दुनिया में केवल CLC प्रोवाइड कर, कराती है और किसी के पास ये प्रोग्राम नहीं है। तो आप इस कोर्स के बारे में जरूर सोचें जो ऐसे बच्चे इलेवंथ जिन्होंने एग्जाम दिया है, ठीक है। और बाकी एनडीए कोर्स अपने होते हैं, प्री फाउंडेशन जो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं सिक्स क्लास से टेंथ क्लास तक के लिए, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि कंपटीशन का टाइम आ चुका है, तो इसलिए हमें शुरू से लगना पड़ता है सिक्स क्लास से। तो हमें जब हमारा एम है कि हमें आईआईटी में जाना है, मेडिकल में डॉक्टर बनना है, जो भी हमारा मेन एम है, उद्देश्य हमारा, चाहे एनडीए में जाना है, उसके लिए हमें शुरू से लगना पड़ता है सिक्स सेवन एट्थ क्लास से। तो उनके लिए भी हमने प्री फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट कर रखे हैं, ठीक है, जो भी सिक्स अप्रैल से स्टार्ट होने जा रहे हैं बैच, ठीक है। और हर वीक में ये बैच हमारे स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो आप छह तारीख से छह अप्रैल से इन बैचेस को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं, जो भी आपके अनुसार आपके जो Best बैचेस है, ठीक है। चलो इसमें आगे नेक्स्ट चीज आपको बताऊं, उसके अंदर इन बैचेस के बाद हमारे जो क्लासरूम सेंटर्स हैं, <clears throat> हमारे जो क्लासरूम सेंटर्स हैं, हमारी जो ब्रांचेज हैं, ठीक है, SIKAR में तो हेड ऑफिस ऐसे है ही आप जानते हैं, अलवर, जयपुर, जयपुर के अंदर भी दो जगह हमारी ब्रांचेज हैं इस तरह से, ठीक है। और टेस्ट सेंटर जो आप डीटीएस प्रोग्राम आप देते हैं, मतलब हमारी DIAMOND TEST SERIES जो होती है, ठीक है, कोर्स खत्म होने के बाद हम वन पूरे कंप्लीट सिलेबस को, कंप्लीट सिलेबस को टेस्ट के थ्रू कंप्लीट रिवाइज कराते हैं, उसे हम बोलते हैं डीटीएस प्रोग्राम, ठीक है। डीटीएस के और उसके अलावा जो हमारे जो माइनर होते हैं, हर एग्जाम जो सिलेबस चल रहा होता है बीच बीच में माइनर कराते हैं, उन माइनर के भी टेस्ट सेंटर अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहें तो यहाँ हमारे टेस्ट सेंटर है, कोटा भी है, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, ठीक है, इस जगह हमारे सबके हमारे हमने टेस्ट सेंटर बना रखे हैं, ठीक है। इन सबके एड्रेसेस आपके सामने है, आप जो जहां भी आप जिस जगह से बिलोंग करते हैं आप उन जगह ये मोबाइल नंबर दे रखे हैं, इन पे आप कॉन्टेक्ट करके आप सा, सा, सारी इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे देखें, अभी आपको मैं बात कर रहा था डीटीएस, तो हमारी अभी डीटीएस चल रही है, ठीक है, जिन बच्चों को इस साल अभी NEET का एग्जाम देना है, ठीक है, जिसके लिए हमने ये पूरा प्रोग्राम चला रखा है हमने, ठीक है, तो वो DIAMOND TEST SERIES जो है ये हमने पूरे शॉर्ट में रिवाइज कराने के लिए कंप्लीट सिलेबस को ये DIAMOND TEST SERIES है, ठीक है, ये उसका प्रोग्राम, ये पूरा प्रोग्राम उसका चल रहा है, इसकी टेस्ट डेट वगैरह है, ठीक है, और लास्ट में हम Full Syllabus Test भी इनके कराते हैं, कंप्लीट सिलेबस बीच बीच में भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, और लास्ट में भी Full Syllabus Test लास्ट में कराए जाएंगे, ठीक है। चलो ये तो हमने बात होगी DIAMOND TEST SERIES की। चलो अब आते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने। देखिए अब आते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा जो कि डायोड से रिलेटेड है, ठीक है। क्या है देखिए अगला क्वेश्चन अपना डायोड से related, the increase in width of depletion region in PN junction diode is due to. अब देखो बच्चों डायोड के अंदर क्या होता है, समझे बात को। पीएन जंक्शन डायोड, ये डायोड है क्या? जैसे आपको समझाया था मैंने कि एक तरफ पी टाइप एक तरफ एन टाइप की इंप्योरिटी ऐड करते हैं तो जो रिजल्टेंट डिवाइस बनती है, परिणामी युक्ति जो बनती है, उसे हम क्या बोलते हैं, डायोड बोलते हैं, पीएन संधि डायोड, ठीक है। अब उसके अंदर पीएन जंक्शन डायोड के अंदर जो बीच में रीजन था डिप्लेशन लेयर, ठीक है, उस अवक्षय परत की जो विड्थ है, अब इस परोक्ष परत की विड्थ को हम कैसे इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं उसके बारे में कह रहा है, ठीक है। अब बच्चों जब हम यहाँ पे इस पे बायसिंग अप्लाई करते हैं, किसी पीएन जंक्शन डायोड पे बायसिंग, बायसिंग किसे कहते हैं, किसी पीएन जंक्शन डायोड पे पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने के प्रोसेस को बोलते हैं बायसिंग, ठीक है। बायसिंग कोई स्पेशल चीज नहीं है, सिंपल नाम सारे अजीब अजीब से बायसिंग, ऐसा लगा दो सींग उग रहे हो, अरे कोई दो सींग नहीं है इसके अंदर, सिंपल बायसिंग का मतलब अप्लाइंग पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। किसी पीएन संधि डायोड के सिरों पर विभवांतर आरोपित करने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, बायसिंग बोलते हैं, ठीक है, process of applying potential difference. अब बच्चों बायसिंग दो टाइप की होती है, forward biasing and reverse biasing. तो जब हम फॉरवर्ड बायसिंग अप्लाई करते हैं, फॉरवर्ड बायसिंग में क्या होता है, जिसमें पी पर अप्लाई करते हैं बैटरी का प्लस टर्मिनल मतलब हाई पोटेंशियल, एंड एन पे अप्लाई करते हैं लो पोटेंशियल, इसे बोलते हैं फॉरवर्ड बायसिंग, मतलब पी पर हाई वोल्टेज, ठीक है। रिवर्स बायसिंग में क्या होता है, पी पे लगाते हैं लो वोल्टेज, एन पे लगाते हैं हाई वोल्टेज, वो होती है रिवर्स बायसिंग। तो बच्चों फॉरवर्ड बायसिंग में डिप्लेशन लेयर की विड्थ डिक्रीज हो जाती है, जबकि रिवर्स बायस में डिप्लेशन लेयर की विड्थ इंक्रीज हो जाती है। तो ये पूछ रहा है आपसे increase in the width of depletion layer in PN junction is due to, ठीक है। तो हम जानते हैं, अभी आपको बताया मैंने कि डिप्लेशन लेयर की विड्थ, विड्थ की बात कर रहा है और ये क्या कह रहा है, इंक्रीज, विड्थ इंक्रीज किसमें होती है? रिवर्स बायस में। तो क्या आएगा? रिवर्स बायस ओनली, केवल रिवर्स बायस में डिप्लेशन लेयर की विड्थ इंक्रीज होती है। ओके, चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है consider the following statement A and B and identify correct answer. इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। ठीक है, आपसे कह रहा है Zener diode is connected in reverse bias when used as a voltage regulator. ठीक है, जेनर डायोड, जेनर डायोड का होता है बच्चों, इसका यूज अपन करते हैं रिवर्स बायस में। रिवर्स बायस में इसका यूज किया जाता है एज ए वोल्टेज रेगुलेटर। कई बार क्या होता है हमारे घर में सप्लाई क्या फ्लक्चुएटिंग सप्लाई होती है, कई बार वोल्टेज ज्यादा आ जाता है, कई बार कम आ जाता है। तो वोल्टेज ज्यादा आने पर क्या होते हैं, हमारे जो इंस्ट्रूमेंट हैं जलकर खराब हो जाते हैं। ठीक है, तो उनको हाई वोल्टेज पे जलने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उन इंस्ट्रूमेंट के पैरेलल कॉम्बिनेशन में जेनर डायोड लगाते हैं। और जेनर डायोड जो लगाते हैं रिवर्स बायस के अकॉर्डिंग लगाते हैं। क्या होता है बच्चों, जेनर डायोड में एक पर्टिकुलर जेनर वोल्टेज होता है, एक पर्टिकुलर जेनर वोल्टेज होता है। जैसे ही वोल्टेज उससे ज्यादा अप्लाई होता है तो उस डायोड पर वोल्टेज तो उतना ही मेंटेन होता है जो उसका जेनर वोल्टेज है, इसलिए उसके साथ जो पैरेलल में एलिमेंट कनेक्टेड है उस एलिमेंट पर भी उतना ही वोल्टेज बना रहता है, चाहे सप्लाई थोड़ी बहुत ज्यादा है तो भी कोई दिक्कत नहीं होती, एलिमेंट सेफ रहता है। तो जेनर डायोड को अपन लगाते हैं रिवर्स बायस में एज ए वोल्टेज रेगुलेटर। ठीक है, वोल्टेज रेगुलेटर की तरह। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा कह रहा है कि potential barrier of PN junction lies between 0.1 volt to 0.3 volt. अभी आपको बताया था मैंने, पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू आई थी सिलिकॉन के लिए क्या होता है 0.7, जर्मेनियम के लिए कितना होता है 0.3। आप देखिए क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्या? ये कह रहा है potential barrier lies between 0.1 volt to 0.3 volt. सरासर झूठ बोल रहा है ये। अभी तो आप होता है 0.7 वोल्ट भी होता है, किसके लिए? सिलिकॉन के लिए। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट तो गलत है। ठीक है, तो क्या है answer? Statement A is correct. ठीक है, A is correct but B, A is correct but B is incorrect. तो सेकंड आंसर आ जाएगा इसका। ठीक है, चलो आगे आते हैं हम सेवंथ पे। Seven, which of the following represent forward bias diode. अभी आपको बताया था मैंने, बायसिंग दो टाइप की होती है, forward and reverse. Forward biasing में पी पे लगाते हैं हाई वोल्टेज, एन पे लगाते हैं लो वोल्टेज। देखिए वही हमें चेक करना है कौन सा फॉरवर्ड बायस है, तो पी पे होना चाहिए हाई वोल्टेज, एन पे लो वोल्टेज। देखिए पहले फर्स्ट में देखें, यहाँ पे माइनस फोर, यहाँ पे माइनस थ्री है, तो हम देखते हैं माइनस फोर छोटा वोल्टेज है, क्योंकि हाईली नेगेटिव में स्मॉल वैल्यू, ये दोनों में से ज्यादा नेगेटिव है मतलब स्मॉल वैल्यू है, तो ये स्मॉल वोल्टेज है, पी पर स्मॉल वोल्टेज, तो ये रिवर्स बायस हो गया, तो हटाओ। यहाँ पे हम देखें ये माइनस टू, पी पर लग रहा है छोटा वोल्टेज, मतलब ये भी रिवर्स बायस हो गया। पी पे तो बड़ा वोल्टेज चाहिए, ज्यादा वोल्टेज चाहिए। यहाँ पे देखिए थ्री एंड फाइव, यहाँ भी पी पे इस स्मॉल वोल्टेज है, ये भी रिवर्स। देखिए जीरो एंड माइनस टू कंपेयर करें तो माइनस टू के रेस्पेक्ट में जीरो बड़ा वोल्टेज होता है, मतलब इस पी पर हाई वोल्टेज आ रहा है यहाँ पे फोर्थ वाले ऑप्शन में, तो ये शो कर रहा है किसको, कौन से बायस को, फॉरवर्ड बायस को। तो फोर्थ ऑप्शन फॉरवर्ड बायस को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, चलो अब आते हैं आगे इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट।
तो देखिए आप यहाँ पे अब देख रहे हैं बच्चों, जो अपन टॉपिक पढ़ रहे हैं सेमीकंडक्टर एंड डायोड, इसमें जो थ्योरी है साथ साथ कवर करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। आपने जब थ्योरी पूरी पढ़ी होगी, टीचर्स ने आपको पढ़ाई होंगी, तो उसमें काफी सारी चीजें बताई होंगी, वो जरूरी भी होती है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। बट इसमें एग्जाम में जो चीज मेन मेन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमें क्या क्या चीज याद रखनी है ताकि एग्जाम में उससे रिलेटेड क्वेश्चन आए तो हमारा मिस्टेक होनी नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो उसके लिए आपको ये प्रोग्राम बनाया गया है ताकि हम लगभग एक घंटे की इस छोटे से जो वीडियो आप देख रहे हैं, इस वीडियो के थ्रू आप पूरे टॉपिक को कवर कर सकें आराम से और बढ़िया तरीके से आपको एक सुपर कॉन्फिडेंस आए कि yes we can do it, ठीक है, हम इसको क्रैक कर सकते हैं NEET एग्जाम को, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए चलो अब आते हैं इस पे। In a PN junction diode change in temperature due to heating. तो यहाँ पे आपसे क्या है कि कोई पीएन जंक्शन डायोड है, अगर इस पर हम टेम्परेचर बढ़ाएं, टेम्परेचर को चेंज करें, तो उस पर मतलब हीटिंग की वजह से इनमें क्या फर्क पड़ता है या क्या फर्क नहीं पड़ता, क्या इफेक्ट नहीं होता, उस चीज की बात कर रहा है। तो diode does not affect resistance of PN junction, पहला ऑप्शन तो कह रहा ही है। तो बच्चों देखो एक्चुअल में क्या होता है, जब भी अपन टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करने पर जो पोटेंशियल बैरियर, थोड़ी देर पहले आपसे याद है पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे पोटेंशियल बैरियर डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा और जो टेम्परेचर इंक्रीज भी अपन करते हैं तो जो यहाँ पे जो पीएन जंक्शन डायोड वगैरह हैं, डायोड सेमीकंडक्टर्स हैं, उनमें concentration of holes and electrons भी चेंज हो जाती है ड्यू टू टेम्परेचर, ठीक है, जिसकी वजह से सेमीकंडक्टर की जो कंडक्टिविटी है, कंडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो क्या मतलब है कि टेम्परेचर यहाँ पे कंडक्टिविटी पे, रेजिस्टिविटी पे, रेजिस्टेंस पे, इन सब पे इफेक्ट करता है, ठीक है। तो टेम्परेचर अगर आप चेंज कर रहे हो तो डेफिनेटली वोल्टेज करंट ग्राफ भी चेंज होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस चेंज हो ही रहा है, ठीक है। तो क्या मतलब है कि पहला कह रहा है does not affect resistance of PN junction, बिल्कुल सरासर झूठ बोल रहा है, गलत है, ठीक है, रेजिस्टेंस चेंज होता है। Affect overall VI characteristics of PN junction, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। जो V versus I graph होता है, VI graph, ठीक है, जो अपन देखते हैं ना आप इसमें ये VI graph जब अपन ड्रॉ करते हैं, I versus V graph, I versus V graph, ठीक है, कुछ इस तरह ग्राफ मिलता है, ये इस तरह ग्राफ, ये तो फॉरवर्ड बायस का होता है एफबी का, ठीक है, एंड रिवर्स बायस में अपन देखते हैं ग्राफ कुछ इस तरह से होता है, ये ग्राफ, ये रिवर्स बायस ग्राफ होता है, रिवर्स बायस ग्राफ। तो यहाँ से अगर अपन टेम्परेचर चेंज करेंगे तो ओवरऑल ग्राफ की कर्वेचर चेंज हो जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा पूरा ग्राफ ही डिस्टर्ब हो जाएगा, ग्राफ की कर्वेचर चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे अपन टेम्परेचर चेंज करेंगे, जैसे अपन टेम्परेचर चेंज किया तो ग्राफ कुछ इस तरह से हो गया ये, ठीक है, मान लो ग्राफ ही बन गया इस तरह। तो टेम्परेचर चेंज करेंगे तो ग्राफ थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, इस तरह से कर्वेचर पे थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है, मतलब इस तरह से शिफ्ट हो जाता है ग्राफ। तो क्या मतलब है कि टेम्परेचर से पूरा ओवरऑल ग्राफ चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सही है। और तीसरे में कह रहा है कि affect only forward resistance, affect only reverse resistance, अरे यार सारी चीज चेंज हो रही है इसके अंदर तो, ठीक है। तो यहाँ पे हर चीज चेंज होती है टेम्परेचर से, इसलिए क्या आएगा overall VI graph will change, okay. चलो अब आगे आते हैं इसमें नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, ये डायोड का अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपसे क्या कह रहा है पीएन जंक्शन डायोड पे।
ठीक है, यहाँ पे ये तीन सर्किट दिखा रखे हैं ए बी सी। आपसे कह रहा है कि in the given circuit A B C potential drop across two PN junctions are equal in, मतलब बात कर रहा है बच्चों पोटेंशियल बैरियर की। ठीक है, पोटेंशियल बैरियर की बात कर रहा है। पोटेंशियल बैरियर क्या होता है आपको समझाया था मैंने भी। अब जब बायसिंग अप्लाई करते हैं, दो टाइप की होती है, forward biasing, reverse biasing. Biasing apply करते हैं तो बायसिंग अप्लाई करने से जो पोटेंशियल बैरियर है वो भी चेंज हो जाता है। ठीक है, फॉरवर्ड बायस में हमने देखा था डिप्लेशन लेयर कम हो गई थी, इसलिए पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू भी कम हो जाती है। फॉरवर्ड बायसिंग में डिप्लेशन लेयर डिक्रीज हो जाती है, इसलिए वीबी की वैल्यू मतलब पोटेंशियल बैरियर भी डिक्रीज हो जाता है। जबकि रिवर्स बायस में पोटेंशियल बैरियर इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि डिप्लेशन लेयर इंक्रीज हो गई थी तो पोटेंशियल बैरियर भी इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पे देखना है, देखिए फर्स्ट डायग्राम में देखिए ये इधर प्लस ये माइनस है बैटरी का, जो इसके पी और एन पे देखो ये प्लस इसके पी पे अप्लाई हो रहा है और ये प्लस इसके पी पे, दोनों की दोनों फॉरवर्ड बायस में, ये भी एफ बी के अंदर है, ये भी एफ बी में है। ठीक है, तो जितना पोटेंशियल बैरियर इसका डिक्रीज हुआ है उतना ही इसका डिक्रीज हुआ है, मतलब यहाँ पे दोनों जंक्शंस पे वीबी वीबी सेम आएंगे क्योंकि दोनों कम हो गए हैं, वीबी वीबी दोनों सेम आएंगे। जबकि यहाँ देखिए बेटा ये तो आया फॉरवर्ड बायस में क्योंकि बैटरी का जो प्लस एंड है ये इसके पी पे लग रहा है, जबकि यहाँ पे प्लस एंड इसके एन पे लग रहा है, तो ये रिवर्स बायस में है। तो उसका पोटेंशियल बैरियर तो डिक्रीज हो गया, लेकिन इसका पोटेंशियल बैरियर इंक्रीज हो गया। तो इन दोनों की जंक्शंस पे सेम पोटेंशियल डिफरेंस नहीं मिलेगा, एक पे तो मिलेगा कम, एक पे मिलेगा ज्यादा। ठीक है, जबकि यहाँ पे देखिए दोनों में रिवर्स बायस है, ये भी रिवर्स बायस में आ रहा है एंड ये भी रिवर्स बायस में आ रहा है, तो दोनों पे पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू इंक्रीज हो गई है, तो मतलब सेम है, जितनी यहाँ पर है उतनी यहाँ पर है। तो आपसे ही पूछ रहा है, अच्छा एक रुको रुको, यहाँ पे ये प्लस इधर है, ये प्लस प्लस इधर, ये माइनस, तो ये भी किसमें, ये भी फॉरवर्ड बायस में, ये भी फॉरवर्ड बायस में, फॉरवर्ड बायस फॉरवर्ड बायस, तो देखिए प्लस पी पे प्लस पी पे फॉरवर्ड बायस। तो इसके अंदर भी यहाँ पे भी जितना पोटेंशियल बैरियर है उतना ही पोटेंशियल बैरियर यहाँ पे कि दोनों की दोनों फॉरवर्ड बायस में, ठीक है। लेकिन ये वाला डायग्राम ऐसा है जिसमें एक तो फॉरवर्ड है और एक रिवर्स में है, इसलिए इन दोनों पे पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होंगे। तो उसमें क्या कह रहा है कि किन जंक्शंस पे पोटेंशियल डिफरेंस सेम आएगा पी जंक्शन पे, तो क्या आएगा आंसर ए एंड सी। कौन सा ऑप्शन है ए एंड सी, देखिए यह आ जाएगा both circuit A and C, third. ठीक है, तो थर्ड सर्किट में हम देख रहे हैं विभवांतर बराबर होंगे संधियों पर। क्लियर, चलो आगे बढ़ते हैं इस पे। अगला question, question number ten, question number ten, consider the junction diode as ideal value of current flowing through AB. देखिए अब बच्चों यहाँ पे हम डायोड के अब एक दो सर्किट वाले क्वेश्चन देख रहे हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं। सर्किट वाले क्वेश्चन में क्या होता है बच्चों, जब भी डायोड आपको आइडियल डायोड बोल दे, आइडियल डायोड फॉरवर्ड बायस में, फॉरवर्ड बायस में ideal diode as a on path behave करता है, एज ए ऑन पाथ कह लें या एज ए ऑन स्विच, ठीक है, as a on switch behave करता है। बट रिवर्स बायस में ये as a off switch behave करता है, मतलब करंट को आगे जाने नहीं देता, ठीक है। तो अभी हम देखें यहाँ पे बायसिंग कौन सी है, देखिए यहाँ पे प्लस फोर वोल्ट है या माइनस सिक्स वोल्ट, मतलब बायसिंग कौन सी है, फॉरवर्ड, तो ये as a on path work करेगा, मतलब एज ए ऑन पाथ इस तरह से ये as a on path work करेगा, ठीक है। तो मतलब आराम से इसमें करंट जाएगी। अब आपसे पूछा करंट जाएगी तो कितनी जाएगी, तो देखिए आई अपन फाइंड करें तो आई होता है potential difference upon resistance, potential difference upon resistance. तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, यहाँ फोर है, यहाँ माइनस सिक्स है, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो गया टेन वोल्ट। पोटेंशियल डिफरेंस कितना है टेन वोल्ट, एंड रेजिस्टेंस कितना है यहाँ पे वन किलो ओम, मतलब वन थाउजेंड ओम। तो कितना जाएगा ten power minus two ampere, तो ten power minus two ampere ये आएगा इसका रिजल्ट। तो कौन सा ऑप्शन आपको नजर आ रहा है, फर्स्ट। तो फर्स्ट आंसर आ गया ten power minus two ampere, ठीक है। चलो अब आके आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इस पे क्वेश्चन इलेवन। ये बच्चों ये भी एक तरह सर्किट वाला ही क्वेश्चन है। डायोड को आपको पता है मैंने फॉरवर्ड बायस में as a on switch, reverse bias में as a off switch behave करता है डायोड, ये इसकी डायोड की प्रॉपर्टी होती है, उसी पे आधारित ही अगला क्वेश्चन जो कि NEET 2016 में आया गया है। तो क्या कह रहा है बच्चों, दो आदर्श डायोडों का परिपथ दिखाया गया है, ठीक है। आर वन प्रतिरोध में धारा का मान बताना है क्या होगा, इस आर वन में कितनी करंट जाएगी ये, ठीक है। तो आप देखिए बच्चों यहाँ पे ये प्लस, ये बैटरी का माइनस, ये प्लस इसके एन पे अप्लाई हो रहा है, तो ये तो किसमें रिवर्स बायस में, तो इसमें तो करंट जाएगी नहीं, ठीक है, करंट जाएगी नहीं, मतलब एज ए ऑफ पाथ है। और यहाँ पे प्लस इसके पी पे लग रहा है, इसमें करंट जाएगी इस तरह से, तो ये एज ए फॉरवर्ड बायस हो गया, ठीक है। ये तो रिवर्स बायस हो गया बेटा, रिवर्स बायस, और ये फॉरवर्ड बायस, इसमें करंट जाएगी इस वाले में, मतलब यहाँ से करंट स्टार्ट हुई, ऐसे घूमते हुई इधर से होती इधर आ रही है इससे करंट, इस करंट इस पाथ को फॉलो कर रही है, इस पे जा ही नहीं रही। तो अब इस करंट के लिए निकालें I, I is equal to V upon R, या कहते हैं V net upon R net, net EMF upon net resistance. तो नेट ईएमएफ कितना है यहाँ पे, नेट वोल्टेज 10 वोल्ट की बैटरी आपने अप्लाई कर रखी है, and net resistance of circuit, circuit का नेट प्रतिरोध जो इस ब्रांच में इस लूप में यूज हो रहा है, इस लूप में देखिए एक सिंगल लूप में करंट फ्लो हो रही है, मतलब ये रेजिस्टेंस ये रेजिस्टेंस बना रहे हैं सीरीज कॉम्बिनेशन, तो टू ओम टू ओम मिलके बन जाएंगे फोर ओम, तो टेन अपॉन फोर कितना हो गया टू पॉइंट फाइव एम्पियर। तो कौन सा आंसर आया बेटा, फोर्थ, टू पॉइंट फाइव एम्पियर, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा। ओके चलो आगे आते हैं इसके अंदर अब <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये next question, question number twelve, question number twelve देखिए क्या कह रहा है आपसे, आपसे कह रहा है the incorrect statement about property of a Zener diode is.
जेनर डायोड की कौन सी प्रॉपर्टी इनकरेक्ट है ये आपको बतानी है। तो देखिए बच्चों, जेनर डायोड के बारे में आपको बताया थोड़ी देर पहले मैंने कि जिसका यूज हम करते हैं रिवर्स बायस में एज ए वोल्टेज रेगुलेटर, ठीक है। रिवर्स बायस का यूज अपन as a voltage regulator use करते हैं, इसको रिवर्स बायस में लगाते हैं, किसको, जेनर डायोड को, ठीक है। तो आपसे क्या कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। तो पहला it is design to operate under reverse bias, बिल्कुल सही बात है, इसको रिवर्स बायस में लगाते हैं, पहली बात तो सही है। Zener voltage remain constant at breakdown, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे जो जेनर डायोड है, अभी आपको समझाता है, इसका एक फिक्स्ड जेनर वोल्टेज होता है, रिवर्स वोल्टेज होता है, जिस पर इसका ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, जेनर डायोड का। तो इसका फिक्स वोल्टेज होता है जिसे बोलते हैं जेनर वोल्टेज। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, ठीक है। अब आपसे कह रहा है कि देखो जेनर डायोड क्या होता है बच्चों, देखो ब्रेकडाउन आपको थोड़ा समझाऊं मैं। रिवर्स बायस में ब्रेकडाउन दो टाइप का होता है, ठीक है। क्या होता है ब्रेकडाउन, देखिए जब भी हम रिवर्स बायस में वोल्टेज को इंक्रीज करते आते हैं अपोजिट साइड में, मतलब नेगेटिव वोल्टेज को आगे मोर नेगेटिव करते आते हैं, तो एक पर्टिकुलर हाई वोल्टेज पे क्या होता है, अंदर डिप्लेशन लेयर में अचानक से बहुत सारे कोवेलेंट बॉन्ड्स ब्रेक होने लगते हैं। किसमें, डिप्लेशन लेयर में, जिससे करंट सडनली इंक्रीज होती है। इस कंडीशन को बोलते हैं ब्रेकडाउन कंडीशन, ठीक है। अब ब्रेकडाउन कंडीशन, ठीक है, जो होती है ये दो तरह से हो सकती है, इसके दो रीजन है। एक तो होता है जेनर ब्रेकडाउन और एक होता है एवेलॉन्च ब्रेकडाउन। जेनर ब्रेकडाउन क्या होता है बच्चों, ये जेनर ब्रेकडाउन कब होता है, इसका रीजन क्या है, तो जेनर ब्रेकडाउन अगर यहाँ पे हाई इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से डिप्लेशन लेयर में due to high electric field, उच्च विद्युत क्षेत्र के कारण, हाई इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण अगर बहुत सारे कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हुए हैं, इसे बोलते हैं जेनर ब्रेकडाउन। जेनर ब्रेकडाउन क्या होता है बच्चों, ये जेनर ब्रेकडाउन कब होता है, ये जनरली उन डायोड्स के अंदर होता है जो हाईली डोप्ड करके रखते हैं, जिनमें हाईली अपन डोपिंग करते हैं पीएन जंक्शन डायोड में, ठीक है। तो हाईली डोपिंग की वजह से उनकी डिप्लेशन लेयर की विड्थ भी कम होती है, पहले से ही ऑलरेडी डिप्लेशन की विड्थ कम होती है, ठीक है। तो उसे बोलते हैं जेनर ब्रेकडाउन या जेनर वोल्टेज अपन बोलते हैं या जेनर डायोड अपन कहते हैं, ठीक है। तो जेनर डायोड जेनर ब्रेकडाउन होता क्यों है, due to high electric field, उच्च विद्युत क्षेत्र के कारण। और ये किन में होता है, ठीक है, जिनमें उच्च डोपिंग करके रखते हैं, हाई डोपिंग रखते हैं, उनमें होता है। हाई डोपिंग की वजह से वहां पे डिप्लेशन लेयर की जो विड्थ है थोड़ी कम होती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आपको मैंने डिप्लेशन लेयर, यहाँ पे PN junction region general heavily doped दी, बिल्कुल सही बात है, हेवीली डोप्ड होता है, जिसकी वजह से डिप्लेशन लेयर की विड्थ वहां पे थोड़ी कम रहती है, कम रहती है। तो यहाँ पे यहाँ तो लिखा है वेरी वाइड, जो कि गलत है ये, ठीक है, वाइड नहीं होती, तो इसलिए यहाँ पे ये स्टेटमेंट गलत हो गया जेनर डायोड के बारे में। एवेलॉन्च जो ब्रेकडाउन होता है, एवेलॉन्च ब्रेकडाउन में क्या होता है बच्चों, वहां पे जो कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हुए हैं डिप्लेशन रीजन में, अवक्षय परत में जो बहुत सारे सहसंयोग बंध टूटे हैं, कोवेलेंट बॉन्ड्स ब्रेक हुए हैं, उनका रीजन होता है कोलिजन, ठीक है। वहां पे उच्च काइनेटिक एनर्जी से, हाई काइनेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हुए बॉन्ड से टकराते हैं और वहां के उस बॉन्ड को ब्रेक कर देते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन को वहां से बाहर निकाल देते हैं, तो उस कंडीशन को बोलते हैं एवलांच ब्रेकडाउन। एवलांच ब्रेकडाउन कब होता है, ठीक है, या क्यों होता है, इसका रीजन क्या है समझा दिया आपको मैंने। ये कब होता है बच्चों, उन डिप्ले उन टाइप के डायोड में होता है जिनमें अपन डोपिंग कम रखते हैं, कम डोपिंग रखते हैं, मींस ज्यादा डिप्लेशन लेयर होती है, विड्थ डिप्ले जो डिप्लेशन लेयर की विड्थ होती है ज्यादा होती है, चौड़ाई ज्यादा होती है, उनमें होता है एवलांच ब्रेकडाउन, ठीक है। तो यहाँ पे हमसे जेनर ब्रेकडाउन के बारे में बात कर रहा था, तो जेनर ब्रेकडाउन में क्या टिक करेंगे, ये आंसर फर्स्ट आ जाएगा इसका आंसर, ये इनकरेक्ट है फॉर जेनर डायोड। ओके, चलो अब आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट पे क्वेश्चन पे, <clears throat> ये थर्टीन क्वेश्चन। अब बच्चों ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ये टाइप्स ऑफ डायोड से रिलेटेड है। जैसे आप जानते हैं टाइप्स ऑफ डायोड, डायोड को हमने तीन चार टाइप के डायोड पढ़ते हैं, चार टाइप डायोड पढ़ते हैं। एक तो एक तो होता है जेनर डायोड, ठीक है, एक होता है बच्चों फोटो डायोड, एक होता है एलईडी और एक होता है सोलर सेल, ठीक है। चार टाइप के अपन डायोड यहाँ पे स्टडी करते हैं इस चैप्टर के अंदर। जेनर डायोड के बारे में आई के दो क्वेश्चन, एक तो पिछला क्वेश्चन और एक पहले भी अपन एक क्वेश्चन सॉल्व किया था जिसमें जेनर डायोड यूज हुआ था। अब बच्चों यहाँ पे ये जो अगला क्वेश्चन है ये किस पे है, ये पूछा गया है किस पे, एक तरह सोलर सेल के बारे में। ये सोलर सेल का ग्राफ है, ठीक है, V versus I graph मिलता है सोलर सेल का इस तरह से, ठीक है। इसे पूछा गया कि जो पॉइंट है ये पॉइंट ए एंड ये बी पॉइंट क्या है, इन दोनों पॉइंट्स के बारे में आपसे पूछा, ए एंड बी पॉइंट्स के बारे में, ठीक है, ए एंड बी पॉइंट्स के बारे में आपसे पूछा है क्या पॉइंट्स हैं ये। देखिए यहाँ पे ए पॉइंट, देखिए जो ग्राफ है ए पॉइंट यहाँ पे बता रहा है मैक्सिमम वोल्टेज को, वी मैक्स को, ठीक है, मैक्सिमम वोल्टेज बता रहा है। ऐसे ही आई, ये जो बी है ये क्या बता रहा है, I max को बता रहा है, मैक्सिमम करंट को, ठीक है। नेगेटिव करंट है, नेगेटिव तो क्या क्या शो कर रहा है, डायरेक्शन को, अपोजिट डायरेक्शन को, लेकिन इसकी वैल्यू मैक्सिमम कहां पर है, ये बी पॉइंट में मैक्सिमम है। और वोल्टेज मैक्सिमम कब होता है, ठीक है, वोल्टेज मैक्सिमम होता है जब कोई भी, जैसे अपन देखते हैं सोलर सेल, बट जो सोलर सेल एक, एक तरह से मान सकते हैं solar cell just like a cell की तरह बिहेव करता है। जैसे हम जानते हैं एक सेल होता है, सेल में एक ईएफई होता है, एक इंटरनल रेजिस्टेंस शो करते हैं, ठीक है। अगर ये सेल ओपन पाथ की तरह इस तरह से, अगर कोई सेल इस तरह से ये सेल है, ठीक है, अभी सेल बच्चों इस तरह से, तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस अपन बात करें, पोटेंशियल डिफरेंस सुनना ध्यान से, मैं एक शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं आपको यहाँ पे। ये एक सोलर सेल और एक जो सेल है इसको हम देखें तो पोटेंशियल डिफरेंस, ये पोटेंशियल डिफरेंस मैक्सिमम कब होगा, पोटेंशियल डिफरेंस मैक्सिमम कब होगा, जब ये सेल ओपन पाथ में है, खुले परिपथ में है, तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस क्या आएगा, मैक्सिमम, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस मैक्सिमम हो जब ये सेल ओपन पाथ में है, तो ओपन पाथ पे तो ये पॉइंट वी मैक्स है, ठीक है, ये वी मैक्स किसको शो कर रहा है, ओपन पाथ को, ठीक है, पर ओपन पाथ वोल्टेज को शो कर रहा है, ये open path voltage, open path voltage को शो कर रहा है, तभी तो वोल्टेज मैक्सिमम होगा, ओपन पाथ वोल्टेज।
ठीक है। और बच्चों यहाँ पे करंट, करंट मैक्सिमम कब होती है इस सर्किट में? करंट देखिए सीधी सी बात है, जब आप इसको यूँ शॉर्ट सर्किट कर देंगे आपस में तो उस टाइम पे करंट क्या होगी, मैक्सिमम। लेकिन अगर आपने शॉर्ट सर्किट नहीं किया, आपको रेजिस्टेंस लगाया, कोई आपने एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर लगाया, कैपिटल आर, तो उस केस में करंट थोड़ी कम हो जाएगी। मैक्सिमम करंट कम मिलेगी जब इसको आप शॉर्ट सर्किट कर देंगे, उस टाइम करंट मैक्सिमम होगी। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस मिनिमम होगा, केवल आर है इसमें, रेजिस्टेंस मिनिमम होगा इसलिए करंट मैक्सिमम होगी। तो करंट मैक्सिमम मतलब ये पॉइंट किसको इंडिकेट कर रहा है, शॉर्ट सर्किट करंट को, क्योंकि करंट मैक्सिमम है, शॉर्ट सर्किट करंट को शो कर रहा है, ठीक है, शॉर्ट सर्किट करंट को इंडिकेट कर रहा है, शॉर्ट सर्किट करंट। देख लो कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो उसमें ये बोल रहा है ए सोलर सेल के लिए ग्राफ है जहां पे ए खुले परिपथ में वोल्टता को शो कर रहा है और बी लघु पतित धारा को निरूपित कर रहा है। VI graph for solar cell where point A represent to open circuit voltage, बिल्कुल सही, open circuit voltage and point B short circuit current, point B short circuit current है। तो क्या आ गया इसका आंसर, फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट इसका आंसर आएगा। तो आप देख रहे हैं इस तरह बच्चों अपन हर क्वेश्चन में टॉपिक को साथ साथ कवर करते हुए उसकी थ्योरी थोड़ी एक्सप्लेन करते हुए देखते जा रहे हैं, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। क्वेश्चन नंबर 14 <clears throat> देखिए, अब ये क्वेश्चन नंबर 14 यहाँ तक तो मैंने टाइप्स ऑफ डायोड के बारे में देख लिया। अब आगे देखें तो क्वेश्चन 14 यही है, रेक्टिफायर बेस्ड है, दिष्टकारी। सुनना है आपने, रेक्टिफायर। रेक्टिफायर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ऐसी डिवाइस होती है जो क्या करता है, एसी को डीसी में चेंज करता है। सुना ही होगा आपने, दो टाइप के होते हैं रेक्टिफायर, कौन कौन से, half wave rectifier and full wave rectifier, अर्ध तरंग दिष्टकारी, पूर्ण तरंग दिष्टकारी। तो हाफ वेव रेक्टिफायर क्या करता है बच्चों, जो इनपुट एसी है, इनपुट एसी मतलब निवेशित प्रत्यावर्ती जो संकेत है उसके केवल हाफ साइकिल को ही रेक्टिफाई करता है, ठीक है। जबकि फुल वेव रेक्टिफायर पॉजिटिव और नेगेटिव जो दोनों साइकिल है उन दोनों का ही रेक्टिफिकेशन करता है, दोनों का ही दिष्टकरण करता है, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पे सर्किट आपको दिख रहा है, ये एक हाफ वेव रेक्टिफायर है। हाफ वेव रेक्टिफायर का बेसिक सर्किट यही होता है। और चलो इसमें यहाँ पे इस तरह से ये सिग्नल है, इसमें आप गौर से ये सिग्नल एक तरह से ये एक स्क्वायर वेव सिग्नल है, square wave signal, square wave, ठीक है, स्क्वायर वेव सिग्नल इस तरह से स्क्वायर वेव सिग्नल आपको दिख रहा है, एक स्क्वायर वेव सिग्नल जिसका प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, इस तरह से प्लस माइनस साइकिल है। तो यहाँ पे ये जो हाफ वेव रेक्टिफायर है केवल हाफ सिग्नल को ही रेक्टिफाई करेगा, जैसे ओनली प्लस को रेक्टिफाई कर रहा है तो बीच में जीरो वोल्ट या माइनस फाइव और ये प्लस फाइव। तो ये जो क्या है केवल हाफ सिग्नल मतलब ओनली पॉजिटिव पल्स को ही रेक्टिफाई करेगा, तो जीरो से प्लस फाइव तक के लिए मिलेगा। ओनली जीरो से प्लस फाइव क्या रहा है, केवल फर्स्ट ऑप्शन, जीरो से प्लस फाइव केवल फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है और कहीं है ही नहीं इसके अंदर, ठीक है। तो जीरो से प्लस फाइव केवल हाफ वेव को ही रेक्टिफाई कर रहा है, इसलिए क्या जाएगा आंसर, जीरो से प्लस फाइव वोल्ट, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। हाँ बच्चों, अगर इस क्वेश्चन में जैसे ऑप्शन में अगर ये डायोड, सुनना ध्यान से, अगर ये डायोड इस तरफ मुंह करके लगा होता, इस तरफ मुंह करके लगा होता तो उसमें अब ये नेगेटिव वाली पल्स को रेक्टिफाई करता और आंसर फिर हम टिक करते ये वाला, सुन रहे हो बात को? अगर ये डायोड इसका मुंह इस तरफ होता, मतलब इस तरफ एन इस तरफ प्लस होता और ये सिग्नल आपको दे रखा होता, तो अब रिजल्ट आता ये वाला, ठीक है, नेगेटिव वाली पल्स को रेक्टिफाई करता, पॉजिटिव वाली पल्स को जीरो वोल्टेज देता अपन को, तो फिर हम आंसर 4 टिक करते, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि हाफ वेव रेक्टिफायर को जो फ्रीक्वेंसी मिलती है हमें, ठीक है, उस इनपुट फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी है 60 हर्ट्ज, तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या होगी? देखिए तो बेटा यहाँ पे हाफ वेव रेक्टिफायर में जो इनपुट एसी इस तरह से इनपुट एसी है, ठीक है, ये इनपुट एसी, ये इनपुट एसी, इनपुट एसी, और इसी का हमें जो आउटपुट मिलता है, output of half wave rectifier, half wave rectifier में आउटपुट मिलता है इस तरह से, ये इस तरह से, ये पॉजिटिव पल्स के लिए मिल गया, नेगेटिव के लिए जीरो, फिर पॉजिटिव पल्स के लिए, नेगेटिव के लिए जीरो, इस तरह से ये मिलता है। तो आप देखिए यहाँ पे इसमें आप गौर से देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा साइकिल है, यहाँ से तक जो टाइम है इसमें तीन साइकिल कवर हुए हैं, first cycle, second cycle and third cycle. मतलब यहाँ से तक का मान लो, मान लीजिए टाइम वन सेकंड है, तो वन सेकंड में कितने साइकिल रिपीट हुए? थ्री साइकिल, मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है? थ्री हर्ट्ज। तो ऐसे ही इस ड्यूरेशन में यहां से ये पूरा यहां तक का टाइम है, यहां से तक में कितने साइकिल कंप्लीट हो रहे हैं? एक साइकिल ये, एक साइकिल ये, एक साइकिल ये, तो यहाँ भी तीन साइकिल कंप्लीट हो रहे हैं, तो इसकी फ्रीक्वेंसी भी कितनी है? थ्री हर्ट्ज। तो जितनी फ्रीक्वेंसी इस इनपुट एसी की होती है उतनी फ्रीक्वेंसी इसकी होती है, कि दोनों में सेम टाइप से रिपीटेशन हो रहा है, ठीक है, मतलब सेम, मतलब इक्वल टाइम में, सेम टाइम में सेम नंबर ऑफ रिपीटेशन हो रहे हैं। इसमें वन सेकंड में तीन रिपीटेशन है, इसमें भी वन सेकंड में तीन बार पुनरावृत्ति हो रही है, मतलब इसकी भी आवृत्ति तीन हर्ट्ज है, इसकी भी तीन हर्ट्ज है, मतलब सेम है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर में इनपुट फ्रीक्वेंसी अगर 60 हर्ट्ज है तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी भी क्या होती है? 60 हर्ट्ज होती है, ठीक है। चलो अब आते हैं आगे इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए अब जो अपन आगे पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, आगे जो क्वेश्चन हैं ये तो क्वेश्चंस हो गए अपने डायोड से, पीएन जंक्शन डायोड से रिलेटेड, ठीक है। अब आगे पढ़ रहे हैं अपन ट्रांजिस्टर के बारे में, ठीक है। ट्रांजिस्टर भी काफी हेल्दी टॉपिक है, इस पे कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन सारे क्वेश्चन अपन जो ट्रांजिस्टर देखेंगे सारे सेम टाइप के आते हैं। देखिए ट्रांजिस्टर अपने आप में एक अजीब सा टॉपिक है, आप इसको थ्योरी पढ़ने बैठेंगे तो काफी सारी चीजें मिलेंगी आपको इसके अंदर। आपको लगेगा ट्रांजिस्टर पता नहीं समझ में नहीं आया, पता नहीं क्या फालतू का टॉपिक डाल रखा है, लेकिन आप इसमें जो एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, देखिए तीन चार क्वेश्चन इसमें एग्जाम पूछे हुए सारे सारे सेम टाइप के ही हैं, ठीक है। किस टाइप का क्वेश्चन है अभी न्यूमेरिकल अपन देखेंगे और जो छोटे मोटे थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं वो भी अपन साथ में देख लेंगे। तो देखिए ट्रांजिस्टर का पहला क्वेश्चन क्या है, पहली बात तो जो ट्रांजिस्टर होता क्या है, <clears throat> ट्रांजिस्टर क्या होता है, एक प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर में हम आउटर साइड में बाहर की तरफ सेम टाइप की इंप्योरिटी ऐड करें और बीच में अपोजिट टाइप की इंप्योरिटी ऐड कर दें तो उस डिवाइस को बोलते हैं ट्रांजिस्टर। जैसे आउटसाइड में अगर अपन मिलाएं एन टाइप की और बीच में मिलाएं पी टाइप की इंप्योरिटी तो रिजल्टेंट डिवाइस बनेगी एन पी एन ट्रांजिस्टर, ठीक है। मतलब बीच में मिला रहे हैं पी टाइप की इंप्योरिटी तो एन पी एन ट्रांजिस्टर बन जाता है। मतलब कुछ इस तरह से देखिए ये एन पी एन ट्रांजिस्टर में बताया आपको मैंने, ये इधर अपन ने एन टाइप की इंप्योरिटी मिलाई है, बाहर की तरफ बीच में मिलाई पी टाइप की इंप्योरिटी, क्या बन गया ये एनपीएन ट्रांजिस्टर। तो जो एनपीएन ट्रांजिस्टर में जो लेफ्ट वाला टर्मिनल होता है जनरली इसे हम बोलते हैं इमीटर, राइट वाले टर्मिनल को जनरली अपन बोलते हैं कलेक्टर, और बीच वाले टर्मिनल को बोलते हैं अपन बेस, ठीक है, बेस बी बोलते हैं। अब बच्चों यहाँ पे देखिए इसमें दो पीएन जंक्शन, एक तो ये रहा पीएन जंक्शन, इधर एन इधर पी है, एक ये रहा पीएन जंक्शन, इधर पी इधर एन है। तो इसलिए ट्रांजिस्टर को अपन बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर भी कहते हैं, क्योंकि ट्रांजिस्टर में दो पीएन जंक्शन होते हैं, ठीक है। अब बच्चों इमीटर, इमीटर क्या है? इमीटर काम के नाम से पता चल रहा है समथिंग इमिट्स, किसी चीज को ये उत्सर्जित करता है। तो इसमें जो मेजोरिटी कैरियर्स है, बहुसंख्यक इसमें कैरियर्स है, मेजोरिटी कैरियर्स, उन्हीं को ये इमिट करता है। किधर भेजता है? बेस की तरफ। फिर वो बेस से किधर जाते हैं? कलेक्टर की तरफ, मतलब कलेक्टर उनको कलेक्ट करता है। तो इमीटर पहले उनको इमिट करेगा बेस की तरफ, फिर कलेक्टर उनको कलेक्ट करता है। तो क्या होता है देखिए, जैसे यहां से बच्चों इलेक्ट्रॉन्स 100 इलेक्ट्रॉन्स यहां से चले, अब रास्ते में क्या मिलेंगे उसको? होल्स, क्योंकि पी टाइप है। तो अब उनमें से लगभग 2-4% आसपास, लगभग 2% मान लो, लगभग 2% के आसपास इलेक्ट्रॉन्स इन होल्स के साथ मिलकर उदासीन हो जाते हैं, न्यूट्रलाइज हो जाते हैं। रिमेनिंग 98% कहां पहुंचते हैं? कलेक्टर में, ठीक है। तो उसी रेशो में बच्चों यहाँ पे करंट बनती है, जैसे आपसे कहा मैंने कि 2% के आसपास बेस में न्यूट्रलाइज हो गए, 98% पहुंच रहे हैं कलेक्टर में, और 2 एंड 98 का सम करने पे क्या आता है? 100, ठीक है। वो किसको शो कर रहा है? ई को, इमीटर करंट को। मतलब इमीटर करंट अगर 100 है, इमीटर करंट अगर 100 मिली एम्पियर है तो बेस करंट होती है 2 milli ampere and collector current होती है 98 मिली एम्पियर। ऐसे ही अगर मान लो यहाँ पे 10% न्यूट्रलाइज हो जाते हैं तो हम बोलेंगे बेस करंट होगी यहाँ पे 10 milli ampere and collector current क्या होगी? 90 मिली एम्पियर। तो उसी रेशो में, जिस रेशो में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ रास्ते में न्यूट्रलाइज हुए, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग बेस करंट बनती है, और जितने करंट, जितने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कलेक्टर तक पहुंचे उसी के अकॉर्डिंग कलेक्टर करंट बन रही होती है, ठीक है। इनका नाम ही होता है इमीटर कलेक्टर, ठीक है। इमीटर इमिट करता है, कलेक्टर उनको कलेक्ट करता है, ठीक है। तो आप देखिए इस क्वेश्चन में क्या किया जा रहा है आपसे, for transistor action which of the following statement is correct. क्या होता है बच्चों आप इसमें, इस इमीटर एंड कलेक्टर को हम चाहें तो जब इसको हम कनेक्ट करते हैं, इमीटर एंड कलेक्टर बेस को हम जो कनेक्ट करते हैं, किसी पे भी फॉरवर्ड किसी पे भी रिवर्स लगा सकते हैं, हमारी मर्जी है। लेकिन जब हम इमीटर पे लगाते हैं फॉरवर्ड बायस एंड कलेक्टर पे लगाते हैं रिवर्स बायस, ठीक है, तो उस केस में जो रिजल्टेंट सर्किट है, इस सर्किट को बोलते हैं एम्पलीफायर। ई पे लगा रहे हैं, क्या लगा रहे हैं? ई पे फॉरवर्ड बायस, सी पे लगा रहे हैं रिवर्स बायस। इस तरह से अगर अपन सर्किट बनाएंगे तो इसे एम्पलीफायर बोलते हैं, और इस तरह के कनेक्शन को बोलते हैं एक्टिव कनेक्शन, ठीक है, एक्टिव कनेक्शन, क्योंकि बच्चों यहाँ पे ज्यादातर इस जो ट्रांजिस्टर का यूज है एम्पलीफायर में होता है। मतलब ये मान चलिए कि 99% जो यूज है ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर की तरह यूज होता है, इसलिए यहाँ पे मेनली ई पर फॉरवर्ड, सी पे रिवर्स बायस लगाया जाता है, ठीक है, और सब एक्टिव कनेक्शन कहते हैं, ठीक है। बाकी लगाना चाहे तो बच्चों दोनों पे रिवर्स लगा लो, दोनों पे रिवर्स लगाएँगे तो उस केस में अब ये as a off switch behave करेगा, और दोनों पे अगर अपन फॉरवर्ड बायस लगा देंगे ई एंड सी पे तो as a on switch behave करेगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे इस ट्राइस्टर का use as a on switch, as a off switch भी होता है, ऐसी बात नहीं, बट इसका बहुत एक तरह से नेग्लिजिबल यूज है, मेनली यूज एज ए एम्पलीफायर है, इसलिए यहाँ पे मेनली हमसे बात करता है किसकी, एक्टिव रीजन की एक्शन, मतलब एक्टिव रीजन, ठीक है, सक्रिय रीजन। तो इस पे क्या लगाते हैं बच्चों, इसमें इमीटर जंक्शन को हम लगाते हैं फॉरवर्ड बायस में, ठीक है, कलेक्टर को लगाते हैं ई पे लगाते हैं, क्या लगाते हैं बेटा, ई पे लगाते हैं फॉरवर्ड बायस, सी पे लगाते हैं रिवर्स बायस, ठीक है, किसमें, एम्पलीफायर के अंदर, मतलब एक्टिव रीजन के अंदर इसे लगाया जाता है एक्टिव रीजन, ठीक है, एक्टिव रीजन मतलब सक्रिय क्षेत्र में, ठीक है, एम्पलीफायर में, एम्पलीफायर में हम इस तरह से इनका यूज करते हैं एम्पलीफायर प्रवर्धक में। अब बच्चों पहला कह रहा है both emitter junction as well as collector junctions are forward bias, गलत है, पहला तो स्टेटमेंट ही गलत है, ठीक है। अब बच्चों फिर कह रहा है base region must be very thin and lightly doped, बिल्कुल सही है। बेस को बच्चों आप देखो मैंने यार बनाया डायग्राम में वेरी थिन बनाया, क्यों थिन बनाया, सर रीजन क्या होता है बच्चों, हम चाहते हैं इमीटर से जो इलेक्ट्रॉन्स स्टार्ट हुए थे वो ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में कहां पहुंचने चाहिए, कलेक्टर में। जैसे आपका दो परसेंट, चार परसेंट, तीन परसेंट यहाँ पे न्यूट्रलाइज होते हैं, बाकी रिमेनिंग नाइनटी एट परसेंट कहां पहुंचने चाहिए, कलेक्टर में। तो यहाँ पे मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से स्टार्ट हुए हैं, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कलेक्टर तक पहुँचने चाहिए, मतलब बेस में कम से कम न्यूट्रलाइज होने चाहिए। इसलिए बेस को हम वेरी थिन बनाते हैं, बहुत पतला बनाते हैं, और उसकी डोपिंग भी बहुत कम रखते हैं ताकि इसमें होल्स बहुत थोड़े से हों, ताकि जब इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से इधर आए तो यहाँ पे थोड़े से होल्स होंगे तो वो थोड़े से इलेक्ट्रॉन्स को ही न्यूट्रलाइज करेंगे, रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन्स कहां पहुँच जाएँगे, कलेक्टर तक। तो ये बिल्कुल सही है, base region must be very thin and lightly doped, बहुत हल्का डोपिंग होना चाहिए इसमें। <clears throat> ये कह रहा है सब में डोपिंग कंसंट्रेशन सेम होनी चाहिए, गलत है, सब में डोपिंग सेम नहीं होती, ठीक है। ये कह रहा है सभी की साइज भी सेम होनी चाहिए, सबकी साइज सेम नहीं होती, ठीक है। साइज के बारे में चलो आपको बता दूँ मैं बच्चों, यहाँ पे सबसे बड़ी साइज इसमें होती है कलेक्टर की, उससे छोटी साइज होती है इमीटर की, और बेस की साइज तो वेरी वेरी स्मॉल होती है। कलेक्टर की साइज थोड़ी बड़ी क्यों रखी जाती है, एक्चुअल में क्या होता है बताया आपको मैंने, कलेक्टर पर लगाते हैं रिवर्स बायस, रिवर्स बायस की वजह से कलेक्टर गर्म हो जाता है, क्योंकि रिवर्स बायस में रेजिस्टेंस हाई होता है, रेजिस्टेंस हाई होने की वजह से ये काफी गर्म हो जाता है, ठीक है। अब गर्म हो जाएगा तो इसमें हीट प्रोड्यूस होगी, अब इस हीट जो हीट प्रोड्यूस हुई है उसको इमीडिएटली इन्वायरमेंट में रिलीज भी करना पड़ेगा, मुक्त करना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे कलेक्टर का सरफेस एरिया हम बड़ा रखते हैं ताकि जो इस पे हीट प्रोड्यूस हुई है वो इमीडिएटली इन्वायरमेंट में डिसिपेट हो, इन्वायरमेंट में मुक्त होती है, ताकि वो जलकर खराब नहीं हो, ठीक है। इसलिए कलेक्टर का साइज थोड़ा बड़ा रखा जाता है, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा बच्चों, collector current in common base amplifier using NPN transistor is 24 milli ampere. क्या दे रहा है? कलेक्टर करंट के बारे में। आपसे कह रहा है 80% of electrons release by emitter accepted by collector, मतलब इमीटर से जो इलेक्ट्रॉन्स चले उसमें से 20% तो किसमें न्यूट्रलाइज हुए? बेस में। बाकी 80%, बाकी 80% आपसे कह रहा है कि कहां पहुंच रहे हैं? 80%, 80% पहुंच रहे हैं कलेक्टर में, ठीक है। तो यहां से आप देखिए इसमें जो कलेक्टर करंट है IC, IC is equal to 80% of, 80% of IE, ठीक है, इमीटर करंट। तो जो कि आपको आईसी कलेक्टर करंट की दे रखी है, यहाँ पे कलेक्टर करंट की इंफॉर्मेशन दे रखी है 24 मिली एम्पियर, तो ये 24 मिली एम्पियर है, ठीक है। 80% मतलब 0.8 टाइम्स ऑफ आईई। तो यहां से आईई निकालेंगे, आईई तो इधर 0.8 से डिवाइड कर देंगे तो 8 थ्री जा 24 और 30 मिली एम्पियर। तो आईई कितनी होगी? 30 मिली एम्पियर होगी आईई। तो आप एक इक्वेशन जानते हैं, I E is equal to ये होता है आई बी प्लस आई सी, ठीक है। I E is equal to I B plus I C. I E कितना है? 30, रख दिया 30। आई बी हमें पता करना है, आई सी 24 दे रखा है। तो आप देखिए आई बी कितना आ गया बच्चों? 6 milli ampere, sorry 6 milli ampere आ गया। अब 6 मिली एम्पियर दो जगह है, यहां भी है यहां भी है। अब देखिए यहाँ पे प्रवेश करते हुए आएगी या छोड़ते हुए आएगी। देखो इसके लिए हम देखें ट्रांजिस्टर कौन सा है, एनपीएन ट्रांजिस्टर है। एनपीएन ट्रांजिस्टर, एनपीएन ट्रांजिस्टर किस तरह का होता है बच्चों? इस तरह से होता है एनपीएन ट्रांजिस्टर। देखिए एनपीएन ट्रांजिस्टर इस तरह से होता है, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है, एनपीएन ट्रांजिस्टर, ठीक है। ये इमीटर, ये कलेक्टर एंड ये बेस। अब बच्चों इसमें जो एरो है, ये एरो अपन किस पर लगाते हैं? ई पर। क्यों लगाते हैं ई पर? क्योंकि ई में सबसे ज्यादा अपन डोपिंग रखते हैं, ठीक है। ई का काम ही इमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है, इसलिए यहाँ बच्चों इसमें ई पे एरो लगाते हैं। ये एरो क्या शो कर रहा है? करंट की डायरेक्शन को, मतलब यहां से करंट आई ई होती है इस तरफ, ठीक है। अब आई ई इस तरफ है, हम जानते हैं आई ई बराबर आई बी प्लस आई सी, तो इधर से आई ई निकल रही है, तो पक्की बात है बेटा इधर से आई बी आ रही होगी, इधर से आई सी आ रही होगी, तभी तो आई ई is equal to क्या बनेगी? I E is equal to I C plus I B, ठीक है। तो यहां से आई बी यहाँ पे क्या हो रही है, इसमें एंटर कर रही है, इस जंक्शन में, इस ट्रांजिस्टर में एंटर कर रही है, तो क्या जाएगा? 6 milli ampere and entering the base. तो ये आ जाएगा इसका आंसर 6 मिली एम्पियर एवं आधार में प्रवेश करते हुए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं इसमें <clears throat> question number 18, question number 18, common emitter amplifier. अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं इस पे ट्रांजिस्टर पे, अब इनमें अगले 3-4 क्वेश्चन जो आएंगे वो ये दे रखे हैं एक तरह से गेन पर आधारित, मतलब amplification factor, amplification factor and gain पर आधारित है, ठीक है, मतलब लाभ पे आधारित, वोल्टा लाभ, शक्ति लाभ, धारा लाभ, ठीक है, मतलब voltage gain, current gain, power gain क्या होते हैं, इन पर बेस्ड है। गेन किसे कहते हैं बच्चों, मतलब यहाँ पे गेन का मतलब होता है आउटपुट अपॉन इनपुट, मतलब जो हमें आउटपुट मिल रहा है वो इनपुट का कितने गुना मिल रहा है। जैसे हमने यहाँ पे मान लो 5 वोल्ट दिया इनपुट और हमें आउटपुट मिला 20 वोल्ट, मतलब कितना, 4 गुना, तो हम बोलेंगे यहाँ पे वोल्टेज गेन इज 4। तो जितना गुना हमें आउटपुट मिल रहा होता है उसे बोलते हैं लाभ, मतलब गेन, ठीक है। तो आप बच्चों ये क्वेश्चन जो दे रखा है ये किस पे, देखो इसमें आपसे बोल रहा है कि कॉमन एमीटर एम्पलीफायर है, <clears throat> कॉमन एमीटर एम्पलीफायर का वोल्टेज गेन दे रखा है, वोल्टेज गेन जी है, ठीक है, और इसका ट्रांस कंडक्टेंस, इसका दे रखा है ट्रांस कंडक्टेंस 0.3 वोल्ट, ट्रांस कंडक्ट, तो वोल्टेज गेन को अपन बच्चों ए वी से शो करते हैं और ट्रांस कंडक्टेंस को जी से शो करते हैं, जी की वैल्यू आपको दे रखी है 0.03, ठीक है। और फिर आपसे क्या है, अब ट्रांस कंडक्टेंस 0.02 हो जाए, ठीक है, जी डैश की वैल्यू, तो इस केस में अब वोल्टेज गेन क्या होगा ये हमें निकालना है, <clears throat> वोल्टेज गेन ए वी डैश। देखिए इसका एक फॉर्मूला होता है, यहाँ पे ये जो कंडक्टेंस है, ट्रांस कंडक्टेंस, जैसे आप जानते हैं कंडक्टेंस आपने सुना ही होगा। अच्छा बच्चों यहाँ पे गेन की बात करें, हम जो गेन पढ़ रहे हैं, गेन, गेन जो होता है, गेन होता है बच्चों आउटपुट अपॉन इनपुट, ठीक है, आउटपुट अपॉन इनपुट इसे बोलते हैं गेन, आउटपुट अपॉन इनपुट को ये गेन होता है आउटपुट अपॉन इनपुट, ठीक है, आउटपुट अपॉन इनपुट ये गेन होता है, ठीक है, आउटपुट अपॉन इनपुट। अब यहाँ पे ये हम बात करें ट्रांस कंडक्टेंस की, तो आउटपुट अपॉन इनपुट, अच्छा ट्रांस कंडक्टेंस सुनना ध्यान से, कंडक्टेंस आपने वर्ड यूज सुना ही होगा, कंडक्टेंस क्या होता है, इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है, प्रतिरोध का व्युत्क्रम, उसे हम क्या बोलते हैं, चालकत्व, ठीक है, उसे हम चालकत्व बोलते हैं, ठीक है। यहाँ इसने चालकता बोल दिया, वैसे गलत है, चालकता नहीं आना चाहिए, क्या आएगा, चालकत्व ज्यादा करेक्ट वर्ड है, चालकत्व, ठीक है, प्रतिरोध के व्युत्क्रम को। अच्छा रेजिस्टेंस क्या होता है बच्चों, रेजिस्टेंस होता है V upon I, तो उसका उल्टा कर दो, इनवर्स, क्या हो जाएगा I upon we, तो G बता रहा है क्या है, I upon we, लेकिन अपन देख रहे हैं आउटपुट अपॉन इनपुट, <clears throat> तो I out upon V in, G होता है I out upon V in, ये इसका फॉर्मूला होता है। अब एक काम करें, हम इसमें ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें आर आउट से, आर आउट ना रेजिस्टेंस, आउटपुट रेजिस्टेंस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, इससे क्या होगा बच्चों, ये I out upon I out into R out क्या बन जाएगा, ये A out, sorry V out, क्योंकि V is equal to I R, V is equal to I R, तो ये बन गया वी आउट, वी आउट, ये नीचे वी इन और ये अपॉन में आर आउट है ही सही। अच्छा अब ये V out upon V in ये हो जाएगा गेन, वोल्टेज गेन, इसको बोल दिया मैंने voltage gain AV, voltage gain AV upon क्या बच गया ये आर आउट। तो अब देखिए G is proportional to क्या आ रहा है बच्चों, एवी, ठीक है, G E, G is proportional to the AV है, ये आया रिजल्ट। अब यहां से हम देखें एवी डैश, निकालेंगे तो हो जाएगा A V into G dash upon G, ये हो जाएगा रिजल्ट, क्योंकि A V is proportional to G है, तो A V dash is equal to A V into G dash upon G. अब ए वी, ए वी की वैल्यू पहले कितने रखी है, ये ए वी की वैल्यू पहले कैपिटल जी रख दिया जी, जी डैश बाद में कितना हो गया ये 0.02, इनिशियल में जी कितना था 0.03, तो सोचिए कौन सा रिजल्ट आ गया two by three times of G, two by three times of G, यह आएगा रिजल्ट कौन सा, थर्ड आंसर। चलो काम खत्म, ठीक है। चलो अब आते हैं बच्चों आगे इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी गेन से ही रिलेटेड है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एनपीएन ट्रांजिस्टर है, ठीक है, कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन में कनेक्टेड है, ठीक है, लोड रेजिस्टेंस दे रखा है आपको आर एल का मान 800 ओम, ठीक है, इस पर वोल्टेज ड्रॉप 0.8 वोल्ट है, करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर यहाँ पे 0.96 है एंड इनपुट रेजिस्टेंस दे रखा 192 ओम। वोल्टेज गेन निकालना है एंड पावर गेन निकालना है, क्या निकालना है, voltage gain and power gain. <clears throat> तो देखिए वोल्टेज गेन, वोल्टेज गेन निकालें एवी, वोल्टेज गेन ये होता है क्योंकि आप जानते हैं बेटा V is equal to I R, क्या होता है V is equal to I R, तो voltage gain is equal to current gain into resistance gain. Voltage gain is equal to current gain into resistance gain, मतलब वोल्टेज वोल्टा लाभ बराबर धारा लाभ इंटू प्रतिरोध लाभ, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे करंट गेन कितना दे रखा है, करंट गेन आपको दे रखा है यहाँ पे, इसमें करंट एम्पलीफिकेशन मतलब करंट गेन का मान कितना है 0.96, जो धारा लाभ है इसके, इसके अंदर जो धारा लाभ है कितना है 0.96, इस वक्त दिया अपन ने 0.96, ठीक है। अब यहाँ पे ए आर मतलब रेजिस्टेंस गेन, मतलब output resistance upon input resistance, output resistance तो इनपुट रेजिस्टेंस तो आपको दे रखा है ये रहा और आउटपुट रेजिस्टेंस ये रहा, ठीक है, लोड रेजिस्टेंस या आउटपुट रेजिस्टेंस होता है, तो आउटपुट रेजिस्टेंस कितना है 800 ओम, इनपुट रेजिस्टेंस कितना है 192 ओम, 192 ओम। तो यहां से इसको आप सोल्व करो, यह आता है 4, ठीक है। तो वोल्टेज गेन कितना आ गया, 4 आ गया। ऐसे ही चलो अब निकालें पावर गेन, शक्ति लाभ, पावर गेन क्या होता है बच्चों, पावर गेन, पावर का जो फॉर्मूला होता है P is equal to I square R, सुनाइए आपने नाम तो P is equal to I square R होता है ना, तो formula P is equal to I square R. तो यहां से power gain is equal to current gain square into resistance gain, ठीक है, कि पावर बराबर P is equal to I square R, ठीक है। तो उसके according power gain is equal to शक्ति लाभ is equal to धारा लाभ स्क्वायर इंटू प्रतिरोध लाभ, ठीक है। अब यहां से ये ए आई कितना था 0.96 स्क्वायर इंटू ए आर क्या था, R out upon R in, मतलब 800 अपॉन 192, अब यहां से बेटा इसका स्क्वायर करोगे थोड़ा छोटा हो जाएगा, ठीक है, जो छोटा हो जाएगा इससे 0.96 से स्क्वायर करेंगे तो 0.96 थोड़ा छोटा बनेगा, उसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो 4 से तो लेस ही आएगा मान, 4 से लेस जो मान होता है लगभग ये बनता है 3.84 के समथिंग बनता है मान, ये 3.84 को आप सोल्व करते हैं लगभग 3.84 आता है। तो उसमें कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो इसको मैच कर रहा है, क्या जाएगा फोर्थ आंसर, 4 एंड 3.84 ये इसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखिए आगे अगला क्वेश्चन, ये भी इसी टाइप का है, voltage gain, current gain, power gain base ऐसे ही है। <clears throat> सीई ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर, ठीक है। अब इसमें आपसे कह रहा है ऑडियो सिग्नल दे रखा है, ठीक है, इसमें कलेक्टर रेजिस्टेंस, कलेक्टर रेजिस्टेंस मतलब आउटपुट रेजिस्टेंस दे रखा है आपको, are out किसका मान दे रखा है, are out का मान दे रखा है, आउटपुट रेजिस्टेंस, ठीक है। और यहाँ पे करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर आपको दे रखा है ए आई, करंट एम्पलीफिकेशन दे रखा है ए आई का मान, ठीक है। बेस रेजिस्टेंस मतलब ये क्या बच्चों, बेस रेजिस्टेंस होता है इनपुट रेजिस्टेंस, इनपुट रेजिस्टेंस है आर इन, ये are in दे रखा है। आपसे पूछा इनपुट सिग्नल वोल्टेज कितना होगा, इनपुट सिग्नल वोल्टेज, और ये आपको दे रखा है आउटपुट सिग्नल वोल्टेज, ये आपको we out दे रखा है, we out, और निकालना क्या है, इनपुट सिग्नल वोल्टेज भी निकालना है, वी इन का मान आपको निकालना है, वी इन का मान। तो देखिए अभी हमने देखा था यहाँ पे वोल्टेज गेन, वोल्टेज गेन होता है current gain into resistance gain, current gain into resistance gain, ये लिखते हैं अपन, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें देखिए अब हम बात करें इसमें वोल्टेज गेन करंट गेन वो केस करेंगे सॉल्व। देखिए आगे यहाँ पे voltage gain is equal to current gain into resistance gain, AV, ये होता है V out upon V in, होता है V out upon V in is equal to A I, A I यहाँ पे क्या करंट गेन जो कि 100 है, resistance gain R out upon R in मतलब 2 kilo ohm upon input resistance 1 kilo ohm, ये लो। अब यहाँ पे इनपुट वोल्टेज निकालना है, आउटपुट कितना रखा आपको ये 4, ये वैल्यू आपको दे रखी है 4, 4 वोल्ट आपको दे रखी है, 4 वोल्ट इसको रखेंगे, ठीक है। ये ट्रिपल जीरो से ट्रिपल जीरो कट गए, ठीक है, और यहाँ पे इसे डिवाइड करेंगे कितना होगा, ये 200 और ये 4 है वी इन, तो वी इन यहां से निकालेंगे, वी इन की वैल्यू क्या आ जाएगी 20 into ten power minus three means 20 milli volt, 20 milli volt ये आएगा इसका आंसर, ये अलग 20 मिली वोल्ट, ठीक है। ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, आई बात समझ में। चलो अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन भी सिंपल सा क्वेश्चन है, वो भी इसी टाइप का क्वेश्चन है। आप सोचेंगे, आप देखो इन क्वेश्चंस के थ्रू, आप GURUNEETi के थ्रू क्या देख रहे हैं कि जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं काफी सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, सेम टाइप के लॉजिक पे कई सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो क्या मतलब है कि आप इन इन टॉपिक को ढंग से पढ़ लें, इन क्वेश्चन ढंग से कवर कर लें, तो इसके आसपास जो भी क्वेश्चन आएंगे इसी के लगभग आएंगे, तो वो क्वेश्चन में करने से सॉल्व करने से आपको एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा कि टॉपिक मेरा काफी ईजी है, तो मैं आराम से कर सकता हूं उस टॉपिक को। तो ठीक है, तो जो टॉपिक आप ढंग से नहीं पढ़ रहे, जो टॉपिक आपके वीक रह गए थे, आप उनको GURUNEETi के माध्यम से उन टॉपिक में कॉन्फिडेंस डेवलप कर सकते हैं। तो इसलिए इन टॉपिक्स को आप GURUNEETi के थ्रू आप आराम से पढ़िए, बढ़िया मजा आएगा आपको पढ़ने में। चलो आगे आते हैं इस पे अगले क्वेश्चन पे। <clears throat> देखिए कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर, इसमें आपसे कह रहा है audio signal voltage across collector is 3 volt, ठीक है, मतलब यहाँ पे आपको वी आउट दे रखा है, ठीक है, ये वी आउट दे रखा है, रेजिस्टेंस ऑफ कलेक्टर is ये, मतलब ये आपको आर आउट दे रखा है, ये आर आउट है, ये आपको दे रखा है वी आउट का मान दे रखा है, वी आउट आउटपुट वोल्टेज, ठीक है, करंट गेन ये आपको दे रखा है ए आई का मान, करंट गेन दे रखा है ए आई, ठीक है, बेस रेजिस्टेंस ये है इनपुट रेजिस्टेंस are इन, ये इनपुट रेजिस्टेंस हो गया R in. Voltage and power gain निकालना है आपको। देखिए वोल्टेज गेन बताया था आपको मैंने, ए वी वोल्टेज गेन क्या होता है, current gain into resistance gain, ठीक है, तो करंट गेन कितना है, करंट गेन तो 100, रेजिस्टेंस गेन क्या होता है, output resistance upon input resistance, तो थ्री अपॉन टू कर दो, थ्री अपॉन टू कितना हो गया ये 150, 150 देखते हैं आंसर आ गया, लो सेकंड आंसर आएगा। चलो फिर भी एक बार पावर गेन भी निकाल लें। पावर गेन क्या होता है, current gain square into resistance gain, तो करंट गेन तो यहाँ पे था 100 इसका स्क्वायर और रेजिस्टेंस गेन वाला three by two output resistance upon input resistance, ये हो गया 10,000, इसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे 15,000, तो कौन सा आंसर आ गया ये लो सेकंड, बस काम खत्म। देखिए आप पिछले तीन क्वेश्चन भी सॉल्व किए, वो भी इसी टाइप के थे, ये भी इसी टाइप क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन आए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दे रखा है, इसमें ये एक सर्किट आपको दिखा रखा है, इस सर्किट में कुछ मान आपको दे रखे हैं, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है केवीएल कॉन्सेप्ट, केवीएल के बारे में सोचना है। केवीएल, केवीएल कैसे लगाते हैं बच्चों, ये दो पॉइंट दिखा रखे हैं आपको, ये, ये और ये पॉइंट देख रहे हैं, ठीक है। इनमें जो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस है, टोटल पोटेंशियल डिफरेंस का मान क्या होता है, total potential difference is equal to potential difference on resistance plus potential difference between junctions. Total potential difference is equal to potential difference on resistance plus potential difference between junctions. मतलब कुल विभवांतर इज इक्वल टू, कुल विभवांतर इज इक्वल टू होता है प्रतिरोध पर विभवांतर प्लस संधि बिंदुओं के मध्य विभवांतर। तो देखिए यहां पे हम पहले इन दो पॉइंट्स की बात करें, इन दो पॉइंट्स के बीच में, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में टोटल पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, कितना है? 20 वोल्ट। तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस आपको दिख रहा है 20 volt, total potential difference 20 volt है इन दोनों पॉइंट्स के बीच में। ये जो जंक्शन आपको दिख रहे हैं ये वीसीई रखा है, सीई जंक्शन, ये सी पॉइंट है बेटा, ये ई पॉइंट है, सीई जंक्शन। तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस आपको क्वेश्चन में जीरो दे रखा है, गौर से देखो ये रहा वीसीई का मान जीरो है। तो यहाँ पे total potential difference is equal to potential difference on resistance. देखो इसमें कौन सी करंट होगी, ये इसमें यहाँ पे कलेक्टर करंट होगी इस तरह से। देखो ये एरो दिखा रखा ना, ये एरो, ये आई ई को दिखा रखा है इस तरह से, आई ई है, तो इधर से आई सी इधर से आ रही होगी आई सी, इधर से आ रही होगी आई बी, ठीक है। तो पहले हम इन दोनों पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें, total potential difference equal to potential difference on resistance plus potential difference on junction, मतलब I C R C plus VCE, ठीक है, आईसीआरसी प्लस वीसीई। तो यहाँ पे ये 20 वही सही is equal to IC हमें पता करनी है, आरसी कितना है 4 किलो ओम, मतलब 4000 प्लस वीसी कितना है जीरो, कितना है वीसी जीरो। तब यहां से इसको डिवाइड कर दो, डिवाइड कर देंगे तो आईसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, आईसी की वैल्यू जाएगी यहाँ पे 50 सॉरी 5 मिली एम्पियर। यहाँ डिवाइड करेंगे ना, यहाँ पे 4000 डिवाइड कर देंगे, आईसी आ जाएगा यहाँ पे 5 मिली एम्पियर के इक्वल, ठीक है, 5 मिली एम्पियर डिवाइड किया। अब देखिए, अब मैं लगा रहा हूं, अभी तो मैंने किसके बीच लगाया, यहां से लेकर यहां तक के बीच में ये टोटल पोटेंशियल डिफरेंस ये लगाया मैंने। अब मैं लगा रहा हूं टोटल पोटेंशियल डिफरेंस इसके लिए, ये, ये देखो ये बी पॉइंट है और ये ई पॉइंट, तो इनके बीच में ये जंक्शन दिख रहे हैं, जंक्शन, इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस को बोल रहा हूं मैं वी बी ई, ये वी बी ई, ये भी आपको जीरो दे रखा है। तो अब यहां से इन दोनों जंक्शन के बीच में अप्लाई करें केवीएल, तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस इसके लिए टोटल पोटेंशियल डिफरेंस देखिए कितना है, वी यहाँ पे कितना है, वी इन का मान दे रखा है आपको, वी आई का मान इसमें ये रहा 20 वोल्ट दे रखा है, वी आई का मान 20 वोल्ट, ये 20 वोल्ट और ये जीरो, तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस कितना है यहाँ भी, यहाँ भी टोटल पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 20 है, 20 total potential difference is equal to I B R B resistance पर पोटेंशियल डिफरेंस प्लस जंक्शंस पे potential difference VBE. Okay, total potential difference is equal to प्रतिरोध पे विभवांतर प्लस संधि बिंदुओं के मध्य विभवांतर, पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन जंक्शंस। अब यहाँ पे देखिए इस जगह 20 तो ही सही है, 20 आई बी हमें पता नहीं है अभी, आर बी लेकिन दे रखा है, आर बी कितना है 500 किलो ओम, 500 किलो ओम मतलब तीन जीरो और लगा दो लो, प्लस वीबी कितना है जीरो है। तो यहां से ये वीबी दे रखा है जीरो दे रखा है, वीबी का मान जीरो दे रखा है। तो यहां से आईबी अगर आप निकालेंगे आईबी, तो यहां से इसको डिवाइड करिए, तो डिवाइड करने पे यह आ जाएगा 40 माइक्रो एम्पियर, 40 माइक्रो एम्पियर, ठीक है। तो आईसी आ गया 5 मिली एम्पियर, आईबी आ गया 40 माइक्रो एम्पियर। उसके बाद हमें निकालना है beta, current gain. Current gain beta बोल लो या एआई बोलो, एक ही बात है, एआई या बीटा। तो जो बीटा जो होता है करंट गेन, ये होता है इसके अंदर <clears throat> आई सी अपॉन आई बी, इस रेशियो को अपन बोलते हैं current gain. Current gain in common emitter amplifier, इसका जो फॉर्मूला है, ठीक है, I C upon I B. I C कितना है 5 मिली एम्पियर, मतलब 5 into ten power minus three, और देखिए आई बी कितना था 40 micro ampere, 40 into ten power minus six. तो उसको आप डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड करने पर आ जाएगा 125। तो कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिसमें ये दे रखा है, देखो ये सेकंड ऑप्शन, तो आ जाएगा आंसर सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन अपन देख लिए ट्रांजिस्टर से रिलेटेड, आई बस में। चलो अब आगे आते हैं अगले क्वेश्चंस। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन किस टाइप के हैं। तो देखिए अब जो अपन क्वेश्चन देखने आ रहे हैं अगले वाले क्वेश्चन गेट से रिलेटेड, लॉजिक गेट से रिलेटेड। यहाँ तक तो अपन ने ये diode, PN junction diode, semiconductor and transistor से रिलेटेड क्वेश्चन अपन देख लिए, ठीक है, जितने भी एग्जाम पूछे गए सारे कवर कर लिए। अब आते हैं लॉजिक गेट पर बेस्ड। देखिए अब देखिए next question logic gate based है। अब देखिए लॉजिक गेट बेस्ड क्वेश्चन क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन, पहला बच्चों यहाँ पे आपसे कह रहा है कि हमें आउटपुट एक्स बताना है क्या होगा। तो देखिए ये कौन सा गेट है बच्चों, ये नैंड गेट, ये एक नैंड गेट है। नैंड गेट में आप जानते हैं यहाँ पे ए और बी इनपुट होते हैं, तो यहाँ आउटपुट में क्या निकलता है, ए डॉट बी का बार, ये निकलता है। फिर यहाँ पे ये भी एक नैंड गेट है, लेकिन जब इस तरह से नैंड गेट आपस में शॉर्ट सर्किट हो रहा होता है तो अपने आप में ये किसकी तरह बिहेव करता है, एक नॉट गेट की तरह। ये एक नॉट गेट की तरह बिहेव करता है। नैंड गेट के दोनों इनपुट्स को आपस में टच करते हैं तो एक नॉट गेट बन जाता है। तो नॉट गेट क्या करेगा, जो इसमें निवेशित मान है, इनपुट मान है, उस पर एक बार अप्लाई कर देगा। तो ए डॉट बी पे बार तो लगी रही थी, एक बार और लग गई, <clears throat> तो डबल बार्स आपस में कैंसिल हो जाएंगी, तो क्या आ जाएगा फाइनली ए डॉट बी आ जाएगा। तो कौन सा आंसर आ गया फाइनली, ये x equal to A dot B, ठीक है। तो ये नैंड गेट, नैंड गेट क्या होता है बच्चों, AND gate and not gate के सीरीज कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं नैंड गेट, ठीक है। AND gate and not gate के सीरीज कॉम्बिनेशन को हम नैंड गेट कहते हैं, ठीक है। एंड गेट क्या होता है, एंड गेट क्या होता है बच्चों, जब दोनों इनपुट वन होते हैं, दोनों इनपुट या कहते हैं ऑल इनपुट्स अगर वन होते हैं तो ही आउटपुट क्या मिलता है वन, अदरवाइज मिलता है जीरो। ये किसकी प्रॉपर्टी है, एंड गेट की, ठीक है। इसका उल्टा कर दें तो होती है नैंड गेट की प्रॉपर्टी। नैंड गेट में ऑल इनपुट्स वन होने पर, ऑल इनपुट्स वन होने पे क्या मिलेगा जीरो, अदरवाइज क्या मिलेगा वन, ठीक है। ये आती है नैंड गेट की प्रॉपर्टी। चलो आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 24, 24 में कह रहा है कि जो रिजल्टेंट सर्किट बन रहा है किस गेट को शो कर रहा है। देखिए ये एक नॉट गेट है, इसी इधर से ए आया, यहां से क्या मिलेगा आपको ए बार, इधर से बी आया, एक नॉट गेट है, क्या मिलेगा बी बार। अच्छा बताइए सोच के कौन सा गेट है बच्चों, ये ये वाला जो गेट दिख रहा है आपको, ये एक नॉर गेट दिख रहा है, नॉर गेट, नॉर गेट क्या करता है? नॉर गेट क्या करता है? आने वालों को पहले ऐड करता है, आने वालों को पहले ऐड करता है और ऊपर एक बड़ी सी बार लगा देता है कि नॉर गेट का मतलब क्या है? और का नॉट करना और रिजल्ट का नॉट करना, उसे बोलते हैं नॉर गेट। मतलब पहले दोनों वाले को प्लस करेगा, फिर ऊपर एक लंबी सी बार लगा देगा। अब देखिए डी मॉर्गन थ्योरम से अपन देखें, इस बार को ब्रेक कर दें और सिंबल चेंज करते हैं। ऊपर जो लंबी बार थी उसको ब्रेक कर दिया और आपने सिंबल चेंज कर दिया, प्लस का कर दिया डॉट और बड़ी वाली बार को तोड़ दिया, आधी इस पे गिरी आधी इस पे गिरी, तो इस तरह से। अब देखिए ये डबल बार है कैंसिल हो जाएंगी, ए बचेगा, ये डबल बार कैंसिल हो गई, बी बचा, तो ए डॉट बी। कौन सा गेट है ये? कौन सा गेट है बच्चों? एंड गेट, ये एंड गेट है, तो इसलिए क्या जाएगा आंसर? फोर्थ। तो एक एंड गेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, चलो अब आते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 में आपसे कह रहा है कि हमें आउटपुट चाहिए 1, y की वैल्यू क्या चाहिए? 1। तो आपसे कह रहा है कि y आपको यहाँ पे 1 चाहिए, तो इनपुट क्या होनी चाहिए? देखिए बच्चों ये कौन सा गेट है? ये गेट है एक एंड गेट। अपन देख रहे हैं ये एक एंड गेट दिख रहा है आपको, एंड गेट। एंड गेट में आउटपुट 1 कब होता है? जब ऑल इनपुट्स 1 होने चाहिए, मतलब ये भी 1 होना चाहिए, ये भी 1 होना चाहिए, ठीक है, तभी ऐसा होगा बच्चों। अब यहाँ पे देखिए ये 1, सी की वैल्यू क्या आ रही है? 1, तो सी क्या होना चाहिए? 1 तो होना ही चाहिए। अब सी 1 केवल एक ही ऑप्शन में, ये लो आ गया आंसर, सी मस्ट बी 1, तो सी का मान 1 होना जरूरी है। ए और बी में से कोई भी, दोनों जीरो नहीं हो, कुछ भी हो, ए जीरो हो या बी जीरो हो, कोई भी एक जीरो हो या, ठीक है, तो उस केस में वन मिल जाएगा, लेकिन सी का तो मान 1 होना जरूरी है, तो सी का मान 1 हो गया, तो ये y equal to one आ जाएगा, केवल एक ही ऑप्शन में c इक्वल टू 1 है और किसी में है ही नहीं, ठीक है। चलो आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 26 पे। क्वेश्चन नंबर 26 में आपसे कह रहा है कि हमें आउटपुट चाहिए पहले तो 0, ठीक है, फिर हमें चाहिए 1। अच्छा यूं कह रहा है आपसे what is the output y in following circuit when all three inputs A B C are first 0 and then 1। मतलब पहले तीनों जीरो लिए गए, पहले तीनों जीरो लिए गए और बाद में तीनों 1 लिए गए, तीनों 1 है, तो बताना है आउटपुट y क्या मिलेगा। तो देखिए पहले कौन सा गेट है? एंड गेट। बच्चों एंड गेट है ये, एंड गेट, एंड गेट क्या करता है? दोनों को मल्टीप्लाई करता है, जीरो इंटू जीरो जीरो, ये जीरो तो यहाँ पे सीधा गया। ये कौन सा गेट है? देखिए बबल लग रहा है, ये एक नैंड गेट है। नैंड गेट क्या करता है? पहले इनको मल्टीप्लाई करेगा फिर उसका उल्टा कर देगा, तो zero into zero zero, zero को उल्टा 1, तो यहाँ क्या आ गया? y is equal to 1 आ गया, ठीक है। तो अब देखो इसमें क्या होगा, पहले ये एंड गेट था, 1 इंटू 1 क्या है? 1, ये 1 सीधा यहाँ पे आ रहा है वाला, तो फिर ये एक नैंड गेट है, पहले मल्टीप्लाई करेगा फिर उल्टा कर देगा, 1 इंटू 1 1, इसका उल्टा कर दिया 0, तो आंसर क्या है? 1 कॉमा 0, तो सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऐसे अपन कर सकते हैं सॉल्व। चलो आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। <clears throat> तो आप देख रहे हैं बच्चों, लॉजिक गेट फिजिक्स का सबसे सिंपल टॉपिक है और इसे डेफिनेटली ये क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चन ढंग से कर लें जो एग्जाम में आए हुए हैं, तो बाकी क्वेश्चन आपको काफी सिंपल लगेंगे, ठीक है। चलो आगे अपन देखते हैं इसके अंदर। अब ये कह रहा है कि ये जो कंप्लीट सर्किट है इसका रिजल्टेंट कौन सा गेट बना रहा है ये बताना है। देखिए यहाँ पे ये एक नॉट गेट है ही सही है कि नहीं, और ये एक कौन सा गेट है, नॉर गेट, लेकिन इसके दोनों इनपुट आपस में कनेक्ट हो रहे हैं, तो अपने आप में ये भी एक रिजल्टेंट नॉट गेट की तरह बिहेव कर रहा है। है तो नॉर गेट, लेकिन इसके दोनों इनपुट्स आपस में कनेक्टेड है, शॉर्ट सर्किट है, इसलिए एक नॉट गेट है। अब नॉट गेट है तो ये नॉट गेट नॉट गेट जब लगे होते हैं आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, कट जाएंगे। नॉट गेट नॉट गेट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। जैसे आपसे कहा ना किसी ए के ऊपर डबल बार लगी होती है, ए पे डबल बार लगी होती है तो बार बार कट जाती है, केवल ए बचता है। तो ये वही है, डबल बार्स लग रही है, मतलब दो नॉट गेट है, कट गए, तो केवल क्या बचा ये, और एक कौन सा गेट आया ये, नॉर गेट। तो रिजल्टेंटली अपने आप में क्या बन रहा है, एक नॉर गेट। तो क्या आ गया आंसर इसका, सेकंड, ये आ जाएगा नॉर गेट, नॉर गेट आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलो आगे आते हैं 28 पर। देखो क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कह रहा है कि जो सर्किट है ये, ये एक इलेक्ट्रिक सर्किट है, ये इलेक्ट्रिक सर्किट किस गेट की तरह बिहेव कर रहा है ये आपको बताना है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे अपन देखिए, ये अपन ने ये इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में अपन ने पोटेंशियल डिफरेंस लगा रखा है 6 वोल्ट। यहाँ पर एक ये एलईडी है, मतलब एक बल्ब है, एक एलईडी है। अब बच्चों यहाँ पे देखिए इससे ये दो स्विच हैं, अगर हमने किसी भी स्विच को ऑन कर दिया, सोचना किसी भी स्विच को ऑन कर दें तो यहाँ से सीधा सर्किट यहाँ से तक ऑन हो जाएगा। ये किसी भी स्विच को ऑन कर दें तो सर्किट ऑन हो जाएगा, मतलब इस एलईडी में करंट बहने लगेगी, धारा बहने लगेगी। तो अगर दोनों को ऑफ रखेंगे, देखिए दोनों को ऑफ रखेंगे तो उसमें करंट नहीं जाएगी, लेकिन किसी को भी ऑन कर दें या दोनों को ही ऑन कर दें तो करंट यहाँ पे फ्लो होने लगेगी। तो क्या मतलब है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एलईडी कब नहीं जलेगी, जब दोनों ऑफ हैं, मतलब जीरो जीरो है। और कब जल जाएगी, जब किसी भी स्विच को ऑन कर दें, ठीक है, या दोनों को ही ऑन कर दें तब जल जाएगी। तो हम देख सकते हैं दोनों ऑन, ठीक है, बोथ ऑफ है, बोथ जीरो, ठीक है, बोथ जीरो है जीरो है, तो उस केस में output y is equal to क्या मिलेगा, output y is equal to, ठीक है, आउटपुट जो y मिलेगा, output y is equal to क्या मिलेगा, output y is equal to zero, ठीक है। दोनों जीरो जीरो होने पे output y is equal to zero, otherwise y is equal to क्या मिल रहा है, वन। तो zero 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 one one zero one one, ठीक है। अच्छा ये बताइए ट्रूथ टेबल किसकी होती है, दोनों जीरो होने पे जीरो आ रहा है, अदरवाइज वन आ रहा है, बताइए किसकी ट्रूथ टेबल है ये, किसकी ट्रूथ टेबल ये, और गेट की, किसकी है, और गेट की। तो ये circuit as a OR gate है, क्योंकि किसी को भी ऑन कर देंगे स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये और गेट की ट्रूथ टेबल बता रहा है, तो ये अपने आप में एक और गेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। चलो आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 29। देखिए इसके अंदर भी दो स्विच लग रहे हैं, ठीक है, यहाँ भी दो स्विच लगे हुए हैं, देखते हैं इसमें क्या होगा।
देखो बच्चों यहाँ पे पहले से डायरेक्ट स्विच ऑन, यहाँ पे डायरेक्ट बल्ब से कनेक्टेड है ये पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, तो यहाँ से बल्ब अभी जल रहा है, एलईडी ऑन है। लेकिन अगर अपन ने यहाँ पे दोनों स्विच को ऑन कर दिया, सुनना ध्यान से, इसको भी ऑन कर दिया, इसको भी ऑन कर दिया, दोनों ऑन कर दिया, तो यहाँ से ये बल्ब शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। शॉर्ट सर्किट होने पे बल्ब बुझ जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कोई भी एलिमेंट अगर शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो वो वर्किंग से डेड हो जाता है, ठीक है, तो मतलब उसमें करंट फ्लो नहीं होती, वो अब ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं दोनों ऑफ कर दें, सॉरी दोनों ऑन कर दें, तो यहाँ पे वाई क्या मिल जाएगा, जीरो। तो देखिए zero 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 one one zero one one, ठीक है, तो यहाँ पे ये ट्रूथ टेबल जो है वाई क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए, अभी आपसे कहा मैंने कि यहाँ पे दोनों वन करेंगे तो क्या मिलेगा, जीरो। अदरवाइज अगर किसी को भी ऑन करो, एक को या दोनों को ऑफ रखेंगे तो बल्ब जलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बताओ किस गेट की ट्रूथ टेबल आ रही है ये, किस गेट की है, सोचिए, ये एक नैंड गेट की है। नैंड गेट में बताया था दोनों वन होने पर, नैंड गेट में क्या था, दोनों वन होने पे क्या मिलता है, जीरो। तो ये नैंड गेट की ट्रूथ टेबल है, तो इसलिए क्या जाएगा ये नैंड गेट, ठीक है, ये आ जाएगा। आगे बढ़े, चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number thirty. Question number thirty, ये एक आपको सर्किट दिखा रखा है, इसकी ट्रूथ टेबल कौन सी है करेक्ट ये आपको बतानी है, ठीक है। तो देखिए बच्चों यहाँ पे एक नॉट गेट है, ए आया, ये क्या मिलेगा आपको, ए बार, ये बी है, नॉट गेट क्या मिला, बी बार। अब ये एक नॉर गेट आपको दिख रहा है, नॉर गेट, ये क्या है, नॉर गेट है, ठीक है। नॉर गेट में क्या होता है, जो इनपुट आ रहे होते हैं वो पहले ऐड होते हैं, फिर ऊपर एक लंबी सी बार लग जाती है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे इसमें देखिए, फिर ये डी मॉर्गन थ्योरम लगा दें, इस बार को ब्रेक कर दें, बड़ी वाली बार को, ठीक है, और इस सिंबल को चेंज कर दें। बार को ब्रेक करेंगे तो आधी आधी दोनों पे गिरेगी, ठीक है, आधी आधी दोनों पे गिरेगी, तो हो गया A double bar dot B double bar, तो डबल बार कैंसिल हो गए, केवल ए आया और ये बी पे डबल बार कैंसिल, बी आया, ए डॉट बी। तो कौन सा गेट हो गया, एंड गेट। एंड गेट में हम जानते हैं वन वन होने पर लास्ट में वन मिलता है, अदरवाइज जीरो मिलता है, ठीक है। तो ये रहा, वन वन होने पे वन मिलता है, अदरवाइज जीरो मिलता है। कौन सा गेट है ये, एंड गेट की ट्रूथ टेबल। तो कौन सा आंसर आ गया इसका, ये एंड गेट, मतलब थर्ड आंसर आ जाएगा। ओके, चलो अब आ जाते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों आपसे, question number thirty one. Question number thirty one में आपसे कह रहा है कि इस तरह से ये एक सिग्नल दिखा रखा है, ए बी सी सिग्नल है, इस सर्किट में हम इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो आउटपुट सिग्नल कैसा होगा ये आपको बता रहा है, ठीक है। काफी अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें तीन तीन सिग्नल दिखा रखे हैं। तो जो इसके लिए क्या करना होता है, देखिए पहले जो सिग्नल्स हैं इन सभी को सिग्नल को जीरो वन जीरो वन की फॉर्म में लिखेंगे, मतलब जहां पे हाई वोल्टेज है, हाई वोल्टेज का मतलब वन, जहां पे लो वोल्टेज है मतलब जीरो। तो अब देखिए यहाँ पे ये लो वोल्टेज मतलब जीरो, हाई वोल्टेज वन, इस तरह से इनको आपने जीरो वन जीरो वन के फॉर्म में लिख दिया।
बी को भी लिख दें zero zero one one zero zero zero, C को भी लिख दें one one zero zero one one one, ये लिख दिया अपन ने। अब देखिए <clears throat> यहाँ पे हमें आउटपुट क्या मिलेगा इसको अपन देखते हैं, ठीक है। तो पहले बच्चों यहाँ पे इसमें पहले अपन देखें ये जीरो जीरो वन के लिए देखते हैं क्या होगा। ये ए जीरो है, ठीक है, ए को ले रहा हूं मैं जीरो, बी को भी जीरो, सी को वन लिया। जीरो जीरो वन के लिए देखते हैं आउटपुट हमें क्या मिलता है। तो अच्छा देखो ये ए का जीरो यहाँ आया, बी का जीरो इधर भी गया जीरो, ये बी का जीरो इधर भी आया, सी का वन यहाँ आया। ये एक एंड गेट है, एंड गेट दोनों मल्टीप्लाई करता है, जीरो इंटू जीरो जीरो। ये नैंड गेट है, मल्टीप्लाई करके उल्टा करता है, तो जीरो इंटू वन जीरो, उसका उल्टा किया वन, ठीक है। अब यहाँ पे ये और गेट है, दोनों को ऐड कर देगा, तो इन दोनों को ऐड करें, जीरो प्लस वन कितना हो गया वन, तो y is equal to क्या है वन। तो पहले क्या मिलेगा आपको हाई वोल्टेज, मतलब फाइव वोल्ट मिलेगा, तो फाइव वोल्ट मिलेगा, ठीक है। चलो अब आते हैं, तो पहला मिला हमें हाई वोल्टेज फाइव वोल्ट। अगली बार वन जीरो वन ये लेना आपको, वन जीरो वन, ठीक है। मतलब आपको क्या करना है आपकी बार, अभी तो आपने देखा पहले कितना गया, y की वैल्यू वन आ गई है, y की वैल्यू वन आ गई। अब अगली पल्स ले रहे हैं वाली वन जीरो वन, मतलब ए वाले को आपको वन करना है, इसको आपको वन लेना है आपकी बार, इसको वन ले रहे हैं अपन, देखते हैं इसको वन लेते हैं क्या होता है। इसको वन लेंगे तो यहाँ भी वन आएगा, ये यहाँ भी वन आएगा ये, ठीक है वन। अब ये एंड गेट है, मल्टीप्लाई करेगा वन इंटू वन क्या हो जाएगा, वन, वन आ जाएगा, ठीक है। अब ये और गेट है, वन प्लस वन को ऐड करेगा, वापस क्या मिला वन, तो वापस क्या मिला y equal to one. ऐसे आप देखेंगे तो देखिए दोनों में क्या मिल रहा है वन वन। तो देखिए कौन सा आंसर ऐसा है जिसमें शुरू में दोनों में वन वन है, तो देखो यहाँ पे शुरू में दोनों में जीरो जीरो है, गलत है। यहाँ पे पहले जीरो है फिर वन है, ये भी गलत हो गया। इसमें पहले वन है बाद में जीरो है, यही ऐसा आंसर है इसमें दोनों शुरू के वन वन आ रहे हैं, तो पांच वोल्ट ना फाइव वोल्ट, दोनों वन वन है, तो आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, सब में ये आंसर आएगा। हमने शुरू के दो ही चेक कर लिए, आगे की चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया थर्ड, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर। आपसे कह रहा है कि इसमें ये ट्रूथ टेबल, इस सर्किट की ट्रूथ टेबल कौन सी है ये हमें चेक करनी है। तो देखो यहाँ पे ये जो गेट बन रहा है रिजल्टेंटली कौन सा गेट है, देखिए इधर से ए आया, ये देखो इधर से बेटा ये ए, यहाँ से इस पे ए आ रहा है इधर, ठीक है, और यहाँ से इधर होके इधर गया ए बार, ठीक है, ए बार, क्योंकि यहाँ से not gate है ना ये, यहाँ से ए इधर आएगा, यहाँ से निकल के ए बार आया, बी इधर से आया सीधा सीधा बी, और यहाँ से बी ऊपर होके इधर मिलेगा आपको बी, ये बी। तो यहाँ से अभी देखो कौन सा गेट है ये, नैंड गेट। नैंड गेट क्या करता है, पहले इनका मल्टीप्लाई करता है, उस पर एक बार लगा देता है ये लो, ये भी एक नैंड गेट है, इनको मल्टीप्लाई करेगा ये लो, और उस पर बार लगा दिया लो। फिर ये कौन सा गेट है, एंड गेट। एंड गेट क्या करेगा, इन आने वाले दोनों को मल्टीप्लाई करेगा, इसको और इसको। देखिए यहाँ पे A dot B bar dot A bar dot B bar, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे पहले इस पे लगा दें डी मॉर्गन थ्योरम, तो ए बार ये कैसे होगा, डी मॉर्गन थ्योरम लगाया इस पे क्या आएगा, A bar plus B bar. पहले इस चीज को मैंने तोड़ लिया इस तरह से, किसको, इसको, इस पे लगा दी मैंने डी मॉर्गन थ्योरम, ठीक है, ये डॉट है ही सही यहाँ पे, इस पे लगा दें डी मॉर्गन थ्योरम, कैसे लगाएँगे, A double bar, double bar को मैंने कैंसिल कर दिया तो क्या बचेगा, only A plus B bar, ठीक है। ऐसे दोबारा देखो उसको, यहाँ पे डी मॉर्गन थ्योरम लगाएँगे, डॉट को रख दिया प्लस, ये बड़ी बार टूटेगी, आधी इस पे गिरेगी, आधी इस पे गिरेगी, इस पे तो ये रही, इस पे गिरी तो ए पे डबल बार आया, डबल बार कैंसिल कर देंगे, खाली ए बचेगा। अब इस ब्रैकेट को ओपन कर दें, ब्रैकेट को कैसे ओपन करेंगे, पहले ए को, ए बार को इस ए से मल्टीप्लाई करो, कितना है जीरो, ए बार को फिर बी बार से करें तो क्या आया, ए बार डॉट बी बार, ठीक है। फिर इसको बी बार को करें ए के साथ तो क्या जाएगा ये बी बार डॉट ए, ठीक है। फिर बी बार को बी बार से करेंगे क्या जाएगा ये बी बार, तो B bar dot B bar होता है बी बार, ठीक है। अब देखिए इसमें से ये तो A bar dot B bar है ही सही, प्लस इसमें से बी बार कॉमन ले लो, तो बी बार कॉमन ले लिया, क्या बचा ए प्लस वन। अब ए प्लस वन क्या होता है, A sorry one, A plus one होता है वन, तो यहां पे क्या बचा आपको A bar dot B bar, और यहां बचेगा प्लस, क्या बचेगा ओनली बी बार, क्योंकि ए प्लस वन वन हो जाएगा। अब इस पे फिर से बी बार कॉमन ले लें तो क्या आया, बी बार कॉमन लिया तो ए बार प्लस वन, अब ए बार प्लस वन क्या हो जाएगा वापस वन हो जाएगा, तो खाली क्या बचा बी बार। तो फाइनली आउटपुट क्या आ रहा है बी बार, मतलब बी का जस्ट उल्टा। तो बी का जस्ट उल्टा किसमें है, ये रहा, देखिए जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आउटपुट मिल रहा है हमें, सी जो मिल रहा है वो क्या है, सी is equal to क्या है बी बार, बी का जस्ट उल्टा है, जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो, ठीक है। तो ये इसकी ट्रुथ टेबल आ जाएगी और किसी में ऐसा नहीं हो रहा, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 33 पे। आपसे कह रहा है कि ये जो फाइनली रिजल्ट आ रहा है इस सर्किट का वो क्या मिलेगा, ये निकालना है आपको। देखिए इधर से बच्चों ए, ये ए आया, ठीक है, यहां से इधर से इधर गया, इधर गया, ए, ए आया था तो यहां से ए बार निकल के इधर आएगा ए बार, ऐसे बी, यहां से बी गया इधर, ठीक है, और यहां से बी सीधा यहां गया, यहां पे बी, और यहां मिलेगा इधर ये बी बार, बी बार। तो ये कौन सा गेट है बच्चों, एंड गेट। तो यहां से क्या मिला आपको ए डॉट बी बार, ठीक है, और यहां से क्या मिला ए बार डॉट बी। अब ये कौन सा गेट है, और गेट। तो और गेट क्या करेगा, इन दोनों को ऐड कर देगा, A dot B bar plus A bar dot B. तो देखिए कौन सा ऑप्शन है जो ये चीज को बता रहा है, ये रहा थर्ड ऑप्शन।
ठीक है, तो इस प्रकार बच्चों आपने क्या देखे, ये जो लॉजिक गेट के क्वेश्चंस ये सारे आपने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। तो ये सारे क्वेश्चन अपन ने सेमीकंडक्टर लॉजिक गेट से रिलेटेड अपन ने सॉल्व किए। ठीक है, तो यहाँ तक अपन ने इस टॉपिक में अपन ने क्या कवर किया बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक्स को कंप्लीट किया, मतलब सेमीकंडक्टर लॉजिक गेट को अपन ने कंप्लीट डिस्कस किया एक शॉर्ट तरीके से क्वेश्चन के थ्रू अपन ने इस टॉपिक पे आपका कॉन्फिडेंस डेवलप करने की कोशिश करी। मैं चाहता, मैं जानता हूं आपको लगता लगा होगा कि आपने काफी हद तक इस टॉपिक को कवर किया है। ठीक है, और इसी तरह से हम आगे भी और आगे जो टॉपिक्स हैं उनको कवर करेंगे। ठीक है, आप CLC के साथ जुड़े रहिए और CLC के चैनल्स को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ठीक है, ताकि हम इसी तरह के आपके फायदेमंद वीडियोस आपके लिए लाते रहें। Okay, good night, best of luck.